your future is created by what you do today not tomorrow मतलब आपका जो भविश्य हैं लोग अक्सर भविश्य को ले करके चिंतित रहते हैं वो उससे बनता है कि आप आज क्या कर रहे हो कल आपने क्या किया था पहले आप कितने अच्छे थे इससे कोई मतलब नहीं नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का सवकत करता हूं अपने परिवार पीवी आर श्टडी में तो प्रिये चात्रों जैसा कि आप सभी के लिए एक विसेस बैद चल रही है मैत की इस्पेसल कलास बेसिक मैत यह सभी चात्रों के लिए है चाहे आप अध्यापक बनना चाहते हैं आप पड़े अधिकारी बनना चाहते हैं आप आर्मी में जाना चाहते हैं पुलिस में जाना चाहते हैं मतलब कुछ भी करना चाहते हैं अगर आपको मैत नहीं आती हैं कई र पढ़ेंगे आपका जो बैस चल रही थी उसका आज पार्ट नंबर 14 है यहां तक दिख रहा है न देखिए आज कौन सा है पार्ट 14 है और हम सभी स्टार्ट किये थे नंबर क्योंकि गडित का जो बेस है वो नंबर पर ही डिपेंड है उसी पर अधरित है तो नंबर में हम लो जैसे की मार्कर मुझे लग रहा बहुत कम चल रहा है इमेजिनरी नंबर और और इस नंबर और इसमें इंकडाल दीजिए तो ध्यान दीजिए सबसे पहले हम बात करेंगे कंपलेक्स नंबर के बारे में अब से कम 10 या 15 भूल ध्यान दीजिए यहां पर आप सभी लिखिए पर टाइटल लिखिए क्या लिखेंगे कंपलेक्स नंबर आप काफी लोग परेसान हो रहें कि यह इंगलीस में लिख रहे हैं मुझे तो आती नहीं यह कौन सी बास है भी आम तो इंदी जानते हैं यूपी वाले हैं भिहार वाले हैं तो बिल्कुल टेंसन मतलों बंगाल दोनों लेंगवज लिखेंगे कंपलेक्स नंबर को साथियों बोलते हैं समरिस संख्या यह क्या होता है इसके बारे में आप सभी ध्यान से देखिए कंपलेक्स नाम से कुछ चीजें आपको समझ में आ रही हैं अगर आप इंगलिस थोड़ा बहुत जानते हो हिंदी में तो फिलहाल कम समझ में आएगा या हिंदी में भी आप समझ सकते हो देखो यहां पर लिखा समिस्र जो लोग हिंदी पढ़ें संधी और उनको पता होग देखो मिस्र ना आपने पढ़ा था मिस्रित भिन मैंने आपको बताया था ना मिक्चर जी से जानते हो मतलब कोई भी बस तुमें धेर सारी चीजें मिला दी जाएं तो उनको क्या बोलता है मिक्चर ना अब देखिए यहां पर समझ यह कैसे समिस्री तो चीज़ें का मिक्चर तरह लग रहा ना तो इसको पहले आप लोग इक्जाम्पल जादा बेहतर होगा परीवासा ना कहीं पूछा जाता ना कोई मतलमी विसेश रूप से लेकिन開व मता दूंगा चाहीए अपको रिए लिखांग 2i है यहां तो कुछ दिखी नहीं रहा है दुछ ची नहीं लेकिन है जैसे अगर हम यह नंबर देखें और यह यह दोनों वैसे कंपलेक्स नंबर पढ़ने के पहले आपको रियल नंबर और इमेजनरी नंबर आना जरूरी है तो फिलहाल हमें लगता कि पिछली कलास में नहीं प जिसे बोलते हैं वास्तविक संख्या क्या बोलते हैं हिंदी में वास्तविक संख्या और यह क्या आपका इमेजनरी नंबर है न जिसे क्या बोलते हैं कालपनिक संख्या तो फुल मिलाके यह मतलब है कि वास्तविक और कालपनिक दोनों को एक में मिला दिया जाता है तो बन ज समझ सकते हैं इसकी definition भी आपको लिखवा देंगे उधर साइड में लिखा कालपनिक हलका बाँर निकल गया लेकिन पूरा दिख रहा है यहाँ पर लिखा है कालपनिक तो यह हो गया इसके बाद अगला हम लोगों को क्या पढ़ना है लिकिन मैं थोड़ा सा यह नंबर के बारे में आपको पता देता हूं इमेजनरी नंबर आखिर यह कल्पनिक संख्या क्या होती है क्योंकि यह थोड़ा सा अजीव क्या लगता है कई बार समझ में नहीं आता है तो यहां पर आप लोग घ्यान दीजिए उसके पहले इपनीशन बाद में लिखाऊंगा वैसे दोनों की वास्तबिक कल्पनिक और यह सम्रिस सबका उदाहरण में लिखवा दूँगा पहले आप यहां पे समझ लिजिए फिर उसके बाद उदाहरण और परिभासा सब हो जाएगा जैसे नाम से असवच्छ है कल्पनिक संख्या जैसे कल्पना करिए इमेजिन करिए कि हम देश के परदान मंतर ही होते हम अपने यहां के परदान बन गए होते हैं तो क्या करते हैं बहुत से लोग कुछ ऐसा ही है यहाँ पर आप देखिए समझेए यहाँ पर उससे तो कुछ अलग हो गाई तो कालपनिक संख्या में यहाँ पर आप इधर साइड में देखिए कालपनिक संख्या मतलब इमेजिनरी नंबर इसका जो रूप होता है अगर आप कहीं भी देखोगे ढूणोगे आपको मिलेगा आई का इसक्वायर किपल माइनस कवन या फिर जो आप सिंपल में अभी तक पढ़ते आयो इधर से इसक्वायर जब हटेगा तो इधर क्या हो जाएगा वर्गमूर लग जाएगा और यह हो जाएगा इसका एक परकार से क्या है वह खोटा है बस इतना समझ लो कि कहीं भी अगर आपको कालपनि नंबर दिखानाय तो आप इस तरह से दिखा सकते हो दोनों में से कोई भी दिखा सकते हो और यह तो आपको कुछ समझ में और यहां और यह यहां से यह समझने आ रहा देखो एक चीज आई सिंबल है किसका इमेजनरी नंबर का सिंबल है तो यहां पर यह समझने आ कि अंडर रूट के अंदर माइनस वन होना चाहिए वही क्या है कालपनिक नंबर तो कुछ लोग कहेंगे कि इसमें तो बता रहे हैं इसमें भी है लेकिन आपको दिख नहीं रहा है देखो कैसे उपर का च्छत है इसके अंदर में आप कुछ भी करो सब वह तो एकी चत की नीच्छी लेकिन कुछ लोगों को अगर इसमें भी अपच्छ हो रही नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे भी कर सकते हैं इसको अलग कर दो और इनको भी अलग कर दो भाई यह लो यह भी तो वही इसका तो पांच हो जाएगा लेकिन जो माइनस का यह वन फसर आया यह क्या है आप यहां देखो इदर यह आई इसका मान है ना आप यहां पर आई लिख सकते हो ना तो फुल मिला करके समझ में आ गया फाई पाई क्या है एक इमेजनरी नंबर है एक कालपोनिक संख्या है यहां पर जो मैंने लिखा था वह ही यहां भी है बस इसका थोड़ा अप्ग्रेट फाम है ऐसे मान लो मतलब नई अप्डेट तो इसको लिख लिजिए और अगर आप इस वीडियो को यूटूब पर देख पा रहे हैं तो पीवियार स्टेडी लहाबाद की चैनल को सब्सक की नाम है PBR स्टेडी बननी परडानमंतरी जी कहते हैं एक एक टेक सब्सक्राइब सी सब्सद्ल मुलого कर análप वहां भी नाम होई है तो यह आपका हो गया इसके बाद इसमें हमें जो पढ़ना बहुत आसान आसान है लेकिन कुछ लोगों को अभी इसमें समझ में नहीं आया होगा तो हम थोड़ा और भी जमपल उनको बता देते हैं जैसे देखिए इसमें आप और भी बहुत सारे नंबर ले सकते हो कोई भी नंबर ले लो जैसे मान लो कि हमने अभी एक दूसरा नंबर ले लिया अभी आसान आसान ही करेंगे क्योंकि अगर सुरू से इकठी ले लेंगे त पर अगर आप चोड़े टापिक करोगे तो नींद नहीं आएगे और बाकी अगर आप समझ कम रहो और कर कुछ और रहो तो फिर नींद आएगी बहुत अच्छी फिर मजा नहीं आएगा इसको भी हम ऐसे कर सकते हैं 625 और इसको जैसे अभी मैंने बताया था 625 अगर चाहो तो इसका वर्गमूल आप निकाल लो इतने का इसको तोड़ लो अच्छे से अलग-अलग ही कर लो ये इसका हो जाया का 25 और ये आई हो गया तो 25 आई हो गया यह क्या है इमजनरी नंबर है नीचे हमें लग रहा है आप लोगों को नहीं दिख रहा है तो इसको चलो हम थोड़ा सा आगे कर देते हैं तो इसको मिटा देते हैं आप सभी को समझ में आ गया कि आई स्वायर जो है वो क्या होता है 1-1 के बराबर होता है तो इसको हम यहां उपर साइड अगर लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं 625 और यह अंडरूट माइनस का 1 इसका मान आई होता है ना अभी स्टार्टिंग मैंने लिखा था तो यह आपका हो गया तो अगर आपको समझ में आ गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट करके बताए और इवेन नंबर प्राइमरी नंबर और कंपोजित नंबर हिंदी में भी बताएंगे इसको जिसे बोलते ठैटल यहां पर में लिखा हूं यह टॉपिक है आजके दिहान से देखो आप लोग यह बताओ क्या यह यह करेंगे बिलकुल घाराई से जीरो से उसके बाद हम पढ़ेंगे और नमबर आर्ट नमबर के मतलब होता है वी समसंख्या क्या होता भाई समसंख्या क्लास को पूरा इंड़ तक देखना मैं भी भी बता रहा हूं तुमें ठीक है बिल्कुल जाना नहीं छोड़के इसके बाद क्या पढ़ोगे आगे देखते चलो इनको आप लोग लिख लीजिए देखिए चारों यह हम आप पढ़ेंगे पहले स्टार्टिंग में प्राइम नंबर मिन्स अबाजे संख्या कंपोजिट नंबर यानि की भाजे संख्या ध्यान से देखना बिल्कुल समझने की कोसिस करना बहुत ही आसान है यह आपके पोटाइटो तो हर जगा यूज होता है आप सिंपल सी सब्जी बना रहे हो तब भी गाउं में लो गुबाल के भी खाते हैं बूज के भी खाते हैं पकोड़ी भी बनती है मतलब समोसा भी बनता है बहुत सारी चीज़े बनती है लेकिन अगर कहो अकेले आलू तो बहीं अक आती है ना समझ गए वैसे यह इंपोर्टन तो भी यह इवन नंबर क्या है कि समसंख्या वैसे तो जैसे इस समय जमाना टेक्निकल हो रहा है थोड़ा-थोड़ा स्मार्ट हो वैसे हमें भी होना है पहले तो हम लोग यह पढ़ते आए हैं कि वह संख्या जो दो से पूरी त यह सम है या विशम है इसको जानने के लिया हम क्या करते थे पहले यह दो से भाग करते थे तो नो आ ठारा और यह शेसपल जीरो आ गया मतलब यह सम संख्या आगली संख्या जैसे मैंने लिख दिया मानलो तो तेरा अब ये सम है कि विसम है इसको भी दो से भाग करते थे और अगर सेसपल 0 नहीं आया तो यानि ये बात 13 ये विसम संख्या है means odd number है लेकिन ये छोटी छोटी गिनती थी चल गया बही चल गया जब तक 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 चल गया अब अगर ये नमबर आ गया 190572154 अब भया इसको कहो कि 2 से भाग करो तो आज कल competitive जीवन चल रहा है इसमें 2 से भाग करेंगे तो कम से कम 2 मिनट लगेगा और उतना देर में तो competition में हम लोग गड़ बड़ा जाएंगे तो इसके लिए अब हम आपको कुछ special तरीका बताएंगे थोड़ा सा अलग आप समझने की कोसिस करो इदर साइड में अब ऐसे समझ लो कि वो संख्या है जिनका लाश्ट का अंक यानि अंतिम अंक आपको इसको भागवा कुछ नहीं करना सिर्फ देखना है बस प्यार से अंतिमंक यानि की लाश्ट डिजिट क्या हो जीरो दो चार छे आठ इन में से अगर कोई भी अंक है कोई भी एक इसका लाश्ट का एक ही पकड़ना है तो वो संख्या है अन्यथा भी संख्या है आप सभी कमेंट करके बताओ यह सम है अभी सम बहुत से बच्चे कमेंट कर है नीचे में देख पा रहा हूं लेकिन माफी चाहता हूं वह सिर्फ पढ़ाई सकता हूं एक जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा सौरभ पांडे रभी संकर प्रियांसु प्रियंका नंदन और कौन है बाई मनीशा सर्मा सभी के कमेंट मुझे दिख रहे हैं लेकिन मैं प हें तो तुम क्या लिखो गए एली दिके कमेंट करो इनंस अबबर अगर यह बिसंः संख्या तो अब उली के मेंड करो बताओ चलो चलो तो कि लिए तो जल्दी कमेंड करो फटा फटा देर ना करो बाई कोशिस करो तब ही कुछ होने वाला नहीं ऐसे कुछ होने वाला है यह समझ गये अच्छा आपको चुपचाप इनको देख लेना है चुपचाप नहीं करना चेड़ना नहीं इनको सिर्फ देख लेना है बस 13579 हो लाश्ट का डिजिट वो क्या होगी विसम संख्या होगी बाकि वो दो से भाग करने वाला सिस्टम पुराना हो गया किसा पिटा अब बहुत टाइम लग जाएगा अगर भाग करोगे तो तो क्या करें फिर आगे बढ़ें चलो देखो आ तो यह समज में आ गई यहां था सम संख्या देख रहा हो ब्हुत बाए जा रहा है यइसे लग रहा है कट गया रदी बड़ी था रादी कि अर्य इसको चलो होगया अब मुझे यह बताओ चलो कृष्चन नंबर मालनों मेंने बी लिखा है तो भाई साहब यह सम है अभी सम जल्दी बोलो B number का अगर सम है तो E लिखके comment करना E far elephant अगर B sum है तो O लिखके comment करना O farahul means Ullu चलो जल्दी करो फटाफ़ाट फटाफ़ाट comment करो भाई साथ चलो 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 8000 फटाफ़ाट हर कोई comment करेगा sum है कि भी sum है सम है कि भी sum है कोशिस करो चलो यह था बहुत ही आसान इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं odd और even number ठीक है समझ रहो बाते हैं हमारी की नहीं समझ रहो आप लोग तो odd और even number इसमें समझ लो लेकिन हमें लग रहा है कि यह क्लास बढ़ी हो जाएगी क्या चलो आप लोग जल्दी टाइटल दालो फटा फट अब यह दोनों आप लोग समझ गए odd और even समझ गए अब प्राइम एंड कंपोजित नंबर टाइटल लिखो फट से साथियों अगला देखो आप क्या पढ़ोगे कंपोजित नंबर और प्राइम नंबर मिन्स भाज्य और अभाज्य संख्याएं वह संख्याएं जो कम से कम दो मतलब दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह से विभाज्य हो वह भाज्य संख्याएं कालाती है लेकिन इसमें एक को सामिल नहीं किया जाएगा मतलब क्योंकि एक से सारी संख्याएं विभाज्य होती है ठीक है दो या दो से अधिक संख्याओं से पूरी तरह स देख पा रहे हैं विनीता साबंद का यह मैसेच अपरेल को आया हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कि पहले मुझे मैस में कुछ नहीं आता था आप पहले से बहुत जादा आता है और आपके यूटूब से बहुत कुछ सीखा है थैंक्यू सो मच मतलब आप यह समझ रहे हो इस तरह से बहुत सारे फोन कॉल आते हैं बच्चे अपना दर्द सुनाते हैं प्राइबेसी पॉलिसी की वज़ा से मैं की रिकॉर्डिंग आपको नहीं सुना सकता हूं लेकिन हां उसमें मैनेज करके आप जो आपको हम सुना सकते हैं, यहां से आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे बच्चे जिससे आप यहां पर देख पा रहें कमेंट आता मैसे घता ऐसे लगता है कि बहुत से ऐसे कंडिरेट हैं जिनको गड़ूद में समस्या हैं, तो आज हम लोग सीखेंगे बिल्कुल शुरू मिनट देख लेंगे तो गारंटी है कि आप माइथमेटिक्स का काफी कुछ सीख जाएंगे चलिए जो इतना पढ़ना है भाई उतना अच्छे से सीख लेना है ऐसा नहीं है कि एकी दिन में डेर सारा पढ़ लो यह तो वैसे हुआ जैसे खाने को भाई इतना सारा खा लो हजम एको ना हो तो फिर जितना खाओ उतना हजम कर लो आज पढ़ेंगे कंपोजिट नंबर भाजय नंबर और अबाजय संक्या यह भाजय संक्या क्या होती है सात्यों यहां पर थोड़ा आप लोग ध्यान देना जैसे यह नंबर मैंने लिखा 12 इसकी अगर मैं फैक्टर की बात करूं जिससे जिससे यह कट जाएगा तो एक दो 213 4 6 और 12 यह 12 जो है इन दिये गएं सभी अंको से कंप्लिटलि डिवाइड हो जाएगा अगर 12 में एक से भाग करोगे तो पूरा-पूरा कट जाएगा दो से करोगे तक भी लिखाएगा तीन से करों भी लिखाएगा इस तरह सीौ पूरा-पूरा कट जाएगा इधर अotypes कर समझ में आया भी अभी नहीं आया होगा मुझे पता है अभी पूरा क्लास को देखो इंडे तक सब समझ में आएगा यार बिल्कुल टेंसर मत लेना अच्छा एक बात बताओ अगर मैंने एक नंबर लिख लिया बारा तो ये तो आप समझी गए अगर मैंने सोला लिखा तो इसके भी तो फाइटर ऐसे हो सकते हैं एक दो तीन नहीं होगा इसमें चार पांच छे नहीं होगा सार्थ आठ दस ग्यारा बारा सोला तो आप यहां से पूरा बात कलीर कर चुके हैं देखो कोई भी चीज का अंतर समझने में ज़्यादा आसानी से समझने आता है वो संख्या जिसके दो सिर्फ दो मतलब वन को मिला करके गुड़न खंड हो उससे अधिक एक भी ना हो वो भाजि संख्या होती है या फिर ऐसे समझ लो देशी भासा में कि वो संख्या सिर्फ एक से कटे और खुद से कटे बाकि और किसी से ना कटे वो क्या होती है अब आज संख्या होती है अब आज संख्या होती है आप यहां पर देख पार है लिखा भी है बाकी किसी से मतलब नहीं रखते है मतलब अपने और अपने उसके इसमें देखो वो संख्या जो एक से भी कटे खुद से भी कटे इसके अलावा किसी और भी एक संख्या से कटे वो क्या होती है भाज्य संख्या होती है आप कोगे यह तो भाज्य सारी संख्याओं से कट रही है नहीं संख्या भाज्य होने का यह मतलब नहीं है जैसे मैंने दो लिखा न दो हाँ एक चीज यहां पर बड़ा हो रहा था वैसे नहीं होगा यह सिर्फ तीन ही किंती से डिवाइड होगा लेकिन यह भी क्या है भाज्य संख्या है यानि यह एक से कट रहा है और किसे कट रहा है खुद से कट रहा है इसके अलमा किसी और एक संख्या से कट रहा है इसलिए यह बाज्य संख्या है लेकिन यह एक से कट रहा है, खुद से कट रहा है, बाकि और किसी से नहीं कट रहा है कटने का मतलब यह है, कि जैसे 13 में अगर हम 1 का भाग करें तो यह देखो, यह, यह, मतलब पूरा पूरा भाग गया, 0 से इसफल आ गया 13 को अगर हम 13 से ही भाग कर दें यहाँ पर समझने की कोशिस करिए जनाब जिरो आ गया ना लेकिन अगर हम कहें कि 13 को 2 से भाग कर दें 3 से कर दें 5 से कर दें 7 से कर दें तो किसी से भी नहीं कटने वाला वुचा जितनी बार कर लो भाग समझ गये न आप लोग मुझे कमेंट करके जल्दी से बतओ कि आप भाज या भाज तरह कुछ तो अबी रुखना गती जाएगय को ठोबτα कि मुझे समझ में संधे ना HE समझे ठोब वहजनी सब्छे कहते हैं कि मुझे समझ में थैनंज कम आता है से कटे बाकिया और किसी संख्या से ना कटे वह अभाज्य होती है प्राइम का मतलब ही कुछ बिसेस होता है जैसे आपने देखा होगा यहाँ इंशन फ्लिफकाट तो गएरा पर बहुत कटेवं सबस्क्राइव अजिसमें आपको प्रीमीयम सर्वीस मिलती है या फिर प्राइम सर्विस मिलती है इसका मतलब यह शुक्ता है जो आरों से अलग हों हां मतलब कुछ अलग हो तो आप लोग भी क्या करो अपनी जिंदगी में अभाज बनो प्राइम बनो मतलब कुछ ऐसा काम करो जो अगला ना कर पाए तो आप क्या हो जाओगे प्राइम समझ गए देखो यहां पर समझो और भाई कितना देर हो गया भी है आप लोग मुझे यह बताओ यह मैं कुछ नंबर यहां पर लिख रहा हूं यह ना तो भाज्य है ना भाज्य है आप इसमें से मुझे च्छाट करके बताओ इसके अंदर लिख रहा हूं खाना में यह कौन-कौन अभाज्य संख्याएं हैं और कौन-कौन भाज्य संख्याएं जल्दी से फटा-फट कमेंट करके बताओ चलो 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 इसमें से कौन-कौन संख्याया भाज्य है और कौन-कौन भाज्य है चलो भाई सबी बच्चे कमेंट करके बताएंगे ठीक है इसमें से आपको छाटना है कौन कमपोजिट है कौन प्राइम नंबर है इतने में आप लोग समझ जाओगे न इसमें किसी को कोई हैरानी परिसानी कोई अपत्ती विपत्ती नहीं न इसके बाद अभी हम लोग क्या पढ़ेंगे आज पाता है आपको यह आपका हो गया पूरी कहानी खतम इसके बाद हम पढ़ेंगे आज फ्रेक्शन का कुछ पार्ट बच रहा था जिसे बोलते हैं क्या और है सुनों पहले एक बात और अभी तक जिन भी छात्रों ने क्लास को लाइक ने किया बाबु कर दो यार जिससे आपको अगली कलास भी मिल सके हमें थोड़ा एनेर्जी मिल सके और हम और पढ़ा सकें अच्छे से ठीक है बहुत बड़ा मोटीबेशन मिलता अगर आप लोग क्लास को लाइक करते हो और चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो यह आपकी जिम्मेदारी है याद दिला रहा हू लेकिन कहते हैं हनुमान जी भी बहुत बड़े सकतिसाली है लेकिन जब पत्ति आती तो भूल जाते हैं कि हमें सकतिसाली है वैसे आपके उपर भी लागू होता है क्योंकि है तो हम उसी दरती पर ना देखो यहाँ पर समझो अभी हम और क्या पढ़ेंगे बड़ी वा अभी आगे समझते चलो पूरी कहानी समझते चलो भई अभी बहुत कुछ होने वाला है यहां पर जैसे मैंने दो बिन दिया एक बटा पांच और यहां पर लिखा एक बटा साथ इसमें कौन बड़ा है कौन छोटा है यह आपको बताना है अगर मैं नीचे एक और भी लिख द करोगे इस वीडियो को जादा सेयर करोगे चैनल को सब्सक्राइब करोगे क्या समझना है चोटी वा बड़ी बिन देखे दोस्तों के बारे में हमने पार्ट च्छे या साथ में डिसक्राइब कि आच्छे से आप अगर देखे होंगे तो वहां समझ गए होंगे फ्रेक्शन इसे ही आसान है कि जैसे यहां पर तीन चॉकलेट है और उसके हिस्तेदार पांच है और यहां क्या है साथ चॉकलेट है उसके हिस्तेदार क्या है यहां भी पांच ही है तो यहां पर आप सिंपल सानुमान लगा सकते हो कि जब तीन चॉकलेट में भी पांच लोग खाने वा यानि यह भिन्न क्या है बड़ी है बात समझ में आई इसको कैसे समझ पाऊगे जब भिन्न का हर बराबर हो और अलग-अलग हो तब आप इस तरह से आसानी से अनुमान लगा सकते हो जैसे दूसरे में अगर हम बात करें यहां पर 14 बटा साथ है और यहां पर यह 19 बटा साथ ह जिय बॉख्यों के लिदेशिग सबस्क्राहेस असे कि रखकेम हैं तो आपको यह क्या है तो आप को यह तो पता ही है कि फरटीग और ना इन्टीन होनों में कौन बड़ा चोटा है बहाँ नीस बड़ा है थी ज़ब इस 17तना है दो यह बढ़ा होगा मैं समझ गए है नार अ काम आएगा जैसे मान लीजिए कि 9 बटा 11 और यहां पर मैंने आपको कहा कि बच्चा एक काम करो 9 बटा 5 इन दोनों में बता कौन बढ़ा है अब इसमें भी बताना आसान है जब चाहे उपर की गिंती दोनों बराबर हो या नीचे की दोनों बराबर हो ऐसा अगर कहीं सनी हो है तो समझना आसान है कैसे यहां पर देखो चॉकलेट कितना है 9 है खाने वाले 11 है यहां भी चॉकलेट कितना है नो ही है खाने वाले 5 ही है अब बताओ कि इसमें जादा जादा मिलेगा या तो खाने वालों की संख्या बराबर हो या चॉकलेट की संख्या बराबर हो अगर खाने वालों की संख्या जादा कम हो रही ना जादा लोग आ जाएंगे थोड़ा-थोड़ा मिलेगा कम रहेंगे तो जादा मिलेगा यानि आपका यह का है यह बड़ा है लेकिन यह मुसीबत तो तब आती है बिन्न में छोटा बड़ा समझने में जब हमें यह ना पता हो कि बिन बराबर है या नहीं है जैसे अब थोड़ा सा यहां पर ट्रेलर आप देखते जाओ और हाँ एक बात और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंद कर लें भाई और इस वीडियो को लाइक करें भाबू ठीक है आपकी जिम्मेदारी है अगर इतना आप करते हैं तो हमें बड़ा मोटिबेशन मिलता है और हम आपको नानिश्टा पढ़ाएंगे बड़ी-बड़ी कलना से आपको देंगे यूटूब पे आप बहुत जल्दी मैत सिख जाएंगे लेकिन थोड़ा मोटिबेशन आप लोग अगर देंगे तब समझ रहे नीचे-दोनों हर-हर का लसीम निकालते हैं तो इनका लसीम आएगा 15 लसीम निकालना आप सभी पढ़े हो मैं कई बार आपको पढ़ाया लसीम कितना आएगा बाबु 15 अब जो लसीम आया है उसी लसीम में पहली वाली बिन्दे के हर से भाग करोगे जब आप 5-15 में भाग से वाही तरीका दूसरे में भी करोगे जो लसीम आया है वह नीचे इसके लिए भी हो जाएगा तीन से भाग करोगे लसीम में तो बाइया हो बाबु हो तीन से 15 में भाग करोगे तो पांच आएगा और पांच का साथ में घुड़ा करोगे तो 35 यहां से अप देखो इनसे हमारा परिचे हो यहां पर हम कुछ समझ पा रहे हैं वो क्या है नीचे के दोनों अंक दोनों में बराबर है उपर के अलग-अलग है अब यहां से आप अनुमान लगा सकते हो कि कौन छोटा है और कौन बड़ा है जल्दी कमेंट करके बताओ सात बटा तीन बड़ा है या एक बटा पाँच देखें जो भी छात्र बहुत सारा कमेंट कर रहे हैं अन्जना सिंग आपका भी कमेंट आ रहा है बीने सिंग ठाकुर बिल्कुल कमेंट हारा बाबू पंकत सर्मा लेकिन मैं सब का नाम नहीं बोल पाता है यहां पर क्योंकि मै पढ़ाऊंगा नहीं तो नाम बोलूँगा 10-15 मिनट पढ़ाना है तो फिर क्या करूँ पढ़ाऊ या नाम बोलूँ इसलिए आप लोग पढ़ाई कर लो चुप-चाप अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट कर देना बाद में वो जरूर बताया जागा आपको लिंक मिल चॉकलेट है खाने माले कितना है अरे सॉरी 35 चॉकलेट है खाने माले कितना है 15 इसमें तीनी चॉकलेट में 15 है भाई इसमें तो एकदम रत्ती रत्ती मिलेगा जैसे ओंट के मुह में जीरा क्योंकि है तो तीन खाने वाले 15 है इसमें 35 है 15 है इसमें 2-2 से ज्यादा मिलेगा साथ बटा तीन के माध्यम से आया यहीं समझ में आया ना, समझ में आया ना, उमीद करते है आप समझ गयों नहीं समझ गयों हो बिलकुल टेंस अं मतलो एक दम ठंडे दिमाग से कोपड़ी पर यह बलड़ती पानी डालो थोड़ा धिमाग ठंडा करो अगला सवाल देखो, च पहले पढ़नों देखो अगर तीन बटा यहां पर दो लिखा और यहां पर लिखा एक बटा तीन चलो बाई गधों बताओ इसमें कौन बड़ा है जल्दी से हर कोई कमेंट करेगा फटा फट कोशिस कर लो जिंदगी में बिना कोशिस के कुछ होने माला है नहीं अरे गलत ही तुम कमेंट करोगे यार लेकिन करोगे न कोशिस करोगे अनुभों तो मिलेगा चलो देखो है निकालना में पिछली इन जानते हो तो कमेंट ओसे भाग करेंगे यानी पहली वाली विंद्ड के हर से तो तीन आएगा और उस तीन का गुड़ा उपर वाले उन्स में करो गे जानी तो नो हो जाएगा कितना हो जाएगा नो ठीक है अब यह Cm दोनों के लिए आया था जो आया था इसके नीचे भी रहेगा इसके नीचे भ तो बाई तीन से बाग करो बाव उच्छे में तो कितना होगा दो आएगा और उस दो कगुड़ा उपर में करो तो क्या हो जाएगा यह दो हो जाएगा इस तरह से अगर आप यहां पर ध्यान दो तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ रहे निकल के आ रही बाहर भाई साहब चॉकलेट का एक्जम्पल में पूरे बीडियो में बताया हूँ क्योंकि तुम लोग चॉकलेट ही जानते हो इसका तेवार भी आता है ना देखो समझो तो नौ बटा छे बड़ा है ना क्यों क्योंकि नौ चॉकलेट है खाने वाले छे हैं इसमें दो ही आई ना अब इस तरह से आप छोटी और बड़ी बिन्नों में अंतर कर लेंगे बोलो कर लोगे कि नहीं सभी छात्र जल्दी से हां बोले फटा फटा बोले हां कर लोगे ना अगर कर लोगे तो चलो फिर देखो कुछ और भी देखो एक बात अपने दिमाग में आप बना के पता है उसके लिए मेहनत करोगे बाकी कुछ नहीं करना है मेहनत करना है देखो इसमें आप लोग मुझे बताओ फटा फटा सभी बताओ इन दोनों में कौन बढ़ा है बाबू चलो इन दोनों में कौन बढ़ा है इन दोनों में कौन बढ़ा है इन दोनों में कौन बढ़ा है आगे बहुत कुछ जानते हो सब कुछ ना बताओ यहां पर चलो कि जल्दी से आप सभी मुझे बताओगे फटा-फट इन में कौन बड़े हैं कौन छोटे हैं देखो सब में मैंने एक-एक जोड़ी दिया है फेयर दिया के ला नहीं दिया किसी को इन सब को आपको करना और बताना है ठीक है नों का किया आरोही करम था जिसे इंग्लिस में बोलते हैं increasing or decreasing order क्या बोलते हैं increasing और मतलब increasing ही पढ़ेंगे सबसे पहले हम आरो ही करम ठीक है increasing order तो क्या करना है आप लोगों को क्लास को पूरा इंड तक देखना है ध्यान से देखिए इधर साइड में समझने की खोशिस करिए देखिए बच्चों जैसे मैंने कोई भी fraction लिखा मानलो की one upon two और five upon seven और one upon four इनको अगर हम आरो ही करम में लिखे increasing order में तो कैसे लिखेंगे आपको ये चीज समझना है ध्यान से देखो बहुत त्यार से देखो समझो अगर मैं एक छोटा सा इधर साइड में सवाल आपको देता हूं कि भई आप पांच एक और दो इसको आप अगर आरो ही करम में लिखो तो मुझे लगता है कि इसको आप बड़े प्यार से हर कोई कर लेगा ये बहुत छोटा सा बच्चों वाला है लेकिन इसको बच्चे ही नहीं पढ़ते हैं बच्चों के मामी पापा भी सीखते हैं है ना क्योंकि सीखने कि कोई उमर नहीं होती कोई कभी भी सीख सकता है अब देखो इनको अगर आरोही करम में लिखेंगे तो आरोही करम का यह मतलब होता है देखो आरोही का मतलब यह होता है यह ऐसे यह नियानि हमें क्या करना है step by step उपर बढ़ते जाना उपर बढ़ते जाना है जैसे अगर हम बात करें यहां पर कर तो इसमें सब्से छोटा जो और एक निए यह पहले उसके बाद जो उससे बड़ा है यानि तू और पिर पीर जो सब सबसे चोटा कौन है आप बताओ चलो इसमें सबसे चोटा कौन है इसमें सबसे चोटा कौन है हमें भिन्न का हर यानि की जो डेनोमिनेटर है उसका लेना होगा तो भई अगर इसका लोगे तो क्या हो जाएगा दो चार और साथ का आप देखो हमें लगता 28 आएगा कितना आएगा 28 आएगा निकाल के देख लो ऐसे करके ये 24 और साथ दो से एक बार काटोंगे दो आजाएगा फाइनल में 28 आएगा तो जो LCM आता है ना उसी की सहायता से ले करके हम इसे साल्व करते हैं और फिर सबको क्या करते हैं फिर सबको बराबर कर देते हैं देखिए अब समझिए अच्छे से समझिए बिलकुल हड़ बड़ी नहीं करना दीरे दीरे समझना step by step आपको मैथ नहीं आती तो कोई बहुत बड़ी ये बीमारी नहीं है बहुत ही सिंपल है हमने जो LCM लिया था उसको नीचे लिख देंगे 28 आया था अब जो LCM आता है ना उसमें पहली वाली भिन्न से फिर दूसरी फिर तीसरी बारी बारी सभी के हर स इसे भाग करते हैं तो पहली भिन्न का जो हर है बाबु क्या है वो दो है तो दो से 28 में आप जब भाग करोगे तो आपको पता है यह ऐसे होता है और यह दो चौकार्ड फाइनल में आपको जो मिलता है जिसे बोलते हैं भाग फल वो 14 मिलता है 14 तो 14 का क्या करेंगे इसमें वन में मल्टिपल कर देंगे तो यह हो जायागा आपका चौदा अब देखो इस तरह से आपके तीन नए फ्रेक्शन बनेंगे फिर उसमें आप कंपेर करके छोटा बड़ा समझ जाओगे संज सब का अलसी एम निकला सबका वो कामन है अभीसमें फिर से क्या करोगे भाइव सह मैं ने भाखुकीया था 28 में टो 14 अया था जब साथ करेंगे 28 में तो 4 आएगा चार का पांच में गुड़ा करेंगे तो यह वीस हो जाए मैं यह तो तो तुम सबको पता बहुत हां यह तो सबको पता है ना यह कितना हो जाएगा बीस थोड़ा कम दिख रहा है लो इसी तरह से लसीम तो इसका भी हुआ था इसके लिए तीसरे वाले के लिए चार से भाग करोगे 28 में साथ आएगा और उस शाथ कगुड़ा 1 में करोगे तो साथ हो जाएगा बच्चा आब तो सभी के हर बराबर हो गए अब आप बता सकते हो कि इनमें कौन बड़ा है सब से ज़्यादा और कौन सब से ज़्यादा छोटा है देखिए, अब हम अराम से compare कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है पिछली ही class में बताया है न भाई 14 चॉकलेट में 28 बच्चों को खाना है 20 चॉकलेट में 28 को खाना है 7 में भी क्या करना है? 28 में ही खाना है तो होगा क्या आखिर? समझो किधर साइड में समझो क्या होगा जितना जादा सामान रहेगा कोई भी उतने जादा जादा तो हिस्सा में मिलेगा ना उतना ही जादा जादा तो मिलेगा ना भईया तो सबसे बड़ा भिन्न ये है, सबसे छोटा ये है, तो हम लिखेंगे आरोही करम इनका यानि की increasing order, इंग्लिस में बोलेंगे increasing order, तो increasing order में सबसे छोटा 7 upon 28, उससे बड़ा 14 upon 28, और उससे बड़ा 20 upon 28, ये किस से किस से आये थे, ये आप सबको पता है, आप जब final answer लिखोगे, बराबर करके, तो क्या हो जाएगा, भाई 7 upon 28 किस का मान आया था, एक बटा 4 का, 14 upon 28, एक बटा 2 का, और फिर 5 upon 7 का आया था, 20 upon 28, यानि हम कह सकते हैं, इसमें जो सबसे छोटी भिन है, वो एक बटा 4 है, उससे बड़ी एक बटा 2 है, और सबसे बड़ी 5 upon 7 है, क्यूं? है की नहीं, साथ से भाग कर लो, 7-7, 49, लगबख 70 पईसा के लगबख जाएगा न, ठीक है, समझ रहो की नहीं सभी, सभी को समझ में आ रहे है न, रभी संकर जी आरा समझ में, सबको समझ में आया न, राज पटेल, अम्बुज, कमल दीप, सबको आया ना भाईया, चलो, यह चीज आप समझ गए, इसमें किसी को कोई परिसानी हैरानी तो बता दो, साथ से भाग किया था, चार आया था, चार का पांच में गुड़ा किया, अच्छा एक चीज हम आऊ और आपको यहां पर क्लियर कर दें, कि निचोड आपको दें, यह तो भिन्न के रूप में हो गया, अगर हम इसको दसामलों में बदलेंगे तो क्या आएगा जानते हो, चलो दसामलों में बदल के देख लेते हैं, जर साइड में आजाओ में, दसामलों में बदल देते हैं, तो देखते हैं, फाइनल करके कैसे होगा, जब हम यह करेंगे, वन में फोर से भाग करेंगे हमें पता है पहले 0 बार जाएगा यह 0 आएगा वन उतारेंगे अब डेसिमल बढ़ाएंगे 0 उतारेंगे और यह 8 आएगा फिर गटाओगे 2 आएगा फिर 0 उतारोगे 5 आएगा मतलब की नीचे तो नहीं दिख रहा है लेकिन मैं इधर साइड में आपको क्लियर करवा दे रह होगा इसी तरह से आप दो से भाग करो एक में किसे भाग करो चलो दो से तो भाइया जब दो से भाग करोगे इसी तरह से तो भी कुछ आएगा बताओ कितना आएगा जरा सोच के बताओ मुझे कितना आएगा जरा सोच के बताओ कितना आएगा अंसर तो आपको बहुत पहल बलकि सिखाते हैं आपको पूरा निचोड उसका दे देते हैं जैसे नीबू से रस गार के आपको रस रस देते हैं बस नीबू नहीं पूरा नहीं देखो इदर समझो तो जब दो से भाग करोगे जीरो टाइम जाएगा यह जीरो आएगा वन उतारोगे डेसिमल बढ़ाओगे फिर जीरो ले जाओगे दसमलों बढ़ाके यह जीरो उतारोगे पांच जाएगा ठीक है तो यह आपका कितना हो गया भाई साहब यह हो गया 0.5 मतलब वो समझते जाओ यह 25 पाईसा है यह 50 पाईसा है सबको समझ में आ रहे ना इसी तरह से बच्चा जब पांच में 7 से भाग करोगे भाईया तब देखो क्या आएगा चलो वो भी देख लेते हैं हम आपको यह सिखाना चाहते हैं कि यह भिन्ने कौन छोटी हैं कौन बड़ी हैं कैसे सबसे छोटा वन अपान फोर कैसे हुआ वन अपान टू उससे बड़ा कैसे हुआ और यह फाई पाई पान सेबन यह सबसे बड़ा कैसे हुआ अगर आप मैद सीखना चाहते हैं तो कलाज छोड़के नहीं जाना अगर वास्तों में पढ़ना चाहते हो कुछ करना चाहते हो जिन्दगी में और अगर नहीं पढ़ना है तो कोई बात नहीं तुम बहुत चैनल देख लो जिन्दगी भर खोजते रहो कहीं से नहीं आने वाला है और अगर पढ़ना चाहते हो तो कहीं एक जगा टीक हो एक जगा देखो दस मिनट बीस मिनट आधा गंटा पढ़ो किसी चैनल पर तब कुछ सीख पाओगे अगर तुम ऐसे खोजते रहो तो पचासो चैनल खोजो आधा रहे हाँ पढ़ो कहीं भी पढ़ो लेखिर रोज वहीं पढ़ो और पूरा टाइम दो है अब इसमें जीरो बार जाएगा तो जीरो आएगा घटाओगे पांच आएगा उपर दसम्लों बढ़ाओगे जीरो उतारोगे 7 749 फिर गटाओगे एक आएगा जीरो गड़ाएंगे दो ऑंकता का ही ले जाएंगे तो भाई सहभी इसका आए 0.70 71 अब मुझे यह बताओ तुम सभी कि पचाश-पैसा बढ़ा है कि पचीस-पैसा देखो सब हो गया अग Deaf सब तर्वाइनल हो गया है A इसका माना आया एक वतर चार का माना आया 25 पैशा किटना आया 25 पैशा को एक वतड़ दो का माना आया 50 पैशा अगर हम पैशा में बात करें क्योंकि धिछा समझता है सबसक्रीन बोलो समझ गए कि नहीं यह 25 पंशा है यह 50 पंशा है यह 70 पंशा से जादा है मतलब इस तरह से यह क्या था बड़ा था और छोटा था रेखा जी कमेंट आरा आपका रानी सैनी राजवंती देवी अभिसेक जी गेमिंग मनोज यादो सब का कमेंट आ रहा है ध्यान से कलास देखो कमेंट के पीछे ना पड़ो अच्छा काम करोगे तो नाम जरूर होगा और ज्यादा देर तक हम कलास पढ़ाने वाले हैं नहीं बस बहुत छोटा हमारा उद्देश है आपको कंसेप्ट सिखाना क्योंकि बाद में तुम लोग कलास देखते हो नहीं और नहीं कलास को सेर करो तो कलास हम बहुत बड़ी चलाने वाले हैं नहीं ठीक है चलो एक और लिखो एक और लिखो फटफट जल्दी लिखो 553 देखि पांच बटा तीन एक बटा साथ और तीन बटा पांच अब बताओ इसमें सबसे बड़ा कौन है कोई बताए एनिवन इसमें सबसे बड़ा कौन है जल्दी बताईए रामा देवी दो दिन से कलाफ नहीं मिलती है रामा देवी जी कलास तो रोज होती है लेकिन हाँ दो दिन से कलास होती नहीं थी आप सब यह नहीं जानते हो सटर्डे संडे को कलास नहीं होती है सटर्डे को टेस्ट होता है संडे को हम आप लोगों से डारेक्टली बातचीत करते हैं क्यो सिर्फ तीन दिन कि मैंने पूछा इसमें सबसे बड़ा कौन है पांच बटा तीन एक बटा साथ और तीन बटा पांच में इसका उत्तर कोई नहीं दिया मदलब तुम लोग चाहते क्या हो हां ऐसे पड़ोगे मैत भाई कम से कम कोशिज करनी पड़ती है आए या ना आए आए यह आपकी जिम्मेदारी नहीं है आपको कोशिज करनी पड़ती है कि हां क्या होगा है बचा बार-बार कमेंट ना करो हां चलो है अब इसमें हमें यह नहीं पता कौन चोटा है कौन बड़ा हमें कुछ नहीं पता है तो सबसे पहले हम इनका LCM लेते हैं किसका इनके हरों का LCM लेंगे 3,7 और 5 का तो 3,5,15,105 इनके LCM हो जाएंगे 105 कितने हो जाएंगे बताओ कोई बताएं 3,7 और 5 का LCM कितना हो जाएगा इसको मैं कई बार आपको पढ़ा चुका हूँ तो भैया 3,7 और 5 का LCM हो जाएगा 105 मतलब 105 हो जाएगा ठीक है चलो अब जो LCM आया उसमें क्या करोगे step by step हम सिखाएंगे पहली भिन के हर से भाग करोगे तो आप 3 से भाग करोगे 105 में तो भाग करना हर कोई जानता है सिर्फ एक ही करके मैं बताऊंगा ये तीन तरीक का 9 गटा लो वन आया उपर से 5 उतार लो 35 तो इस तरह से आपका जो कोईसियंट आया जो आपका भाग फल आया वो 35 इतना आया 35 तो जो 35 आया बच्चा उसका गुड़ा करोगे उपर वाले गिंती से मतलब की अंस से तो 5 का गुड़ा करोगे 35 में अब ये तो तुम करना जानते हो 25 पांतिया 15 तो 17 एकसो पचतर ठीक है उसी तरह से दूसरी वाली भिन्न के लिए भी करोगे और उसी तरह से तीसरी वाली भिन्न के लिए भी करोगे जब सब का आ जाएगा तो आप ये डिसाइड कर पाओगे कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है समझ में आया न सबको जल्दी से बोलो यस जितने भी हमारे नए साथी जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले बिल्कुल सब्सक्राइब करना न भूले और दोस्तों में सेयर करें जिससे आपको अगली कलास भी मिल सके अगर आप स आपको अगली कलास ना मिले चलो समझो यह हुआ यह मैंने तीनों के लिए बना लिया अलग-अलग जैसे इसका मान यह आगया वैसे इसका मान यहाएगा इसका मान यहाएगा अब साथ से हम भाग करेंगे बच्चा 105 में मतलब LCM में जैसे हमने इसमें किया था तीन से तो पंदरा आएगा पंदरा का एक में गुड़ा करेंगे तो यह पंदरा हो जाएगा ठीक है उसी तरह से बच्चा हम क्या करेंगे पांच से भाग करेंगे 105 में जैसे अभी मैंने किया था तीन से अभी अभी किया था ना पहली बिनने के लिए सब ने देखा है तो जब हम पांच से करेंगे तो यह लो सारी इनकी जो रील फिगर है वह आपके सामने आ गई है आ गई ना बच्चा सब को आ गई ना सामने कौन बढ़ा है कौन चोटा सब क्लियर हो गया मुखोटा सामने से अट गया इमांदार और बैमान का चेहरा आ गया सामने यह सबसे बड़ी गिंती है देखो यह समझ कि अऐल हैं तब जिस भिन्झ का अंसर सबसे बड़ा होगा कि वह सबसे बड़ी होगी क्या होगा वह सबसे बड़ा होगा तो लिख लो फाइनल में आंसर आता अ सबसे बड़ा तो बच्चा उम सबसे पीछे रहो गए 5ında 16 ठाब 2020 सब्सक्राइब कहा यह、「इस एक उप्चे सबसे चुटका हुए ! यह था आपका इंग्रीजीं हो अडर या फिर इंगली समें एज्ञिक्न आडर भी कहा जाता है या फिर इसे हम लोग देशी भासा में आरोही करम कहते हैं यहां आरोही किसी लड़की का नाम मैं नहीं बोल रहा हूँ यह mathematics का एक topic है आरोही करम increasing order या ascending order सबको समझ में आया तो बतादो हाँ आ गया चलो फटा फटा अगला question लिख लो जल्दी जल्दी से चंदन कुमार चौधरी आ रहा बच्चा सत्यम कुमार आ रहा है कि नहीं आ रहा है सबको आ रहा है न चाप लो जल्दी से screenshot लेलो मैं इसको मिटाता हूँ चलो जल्दी करो जल्दी करो आप लोग screenshot लेलो मैं इसको मिटा रहा हूँ चलो बहुत जल्दी देखिए अगर आप मैत वास्तों में सीखना चाहते हो तो कलास को पूरा देखो भाग के ना जाओ सच में पढ़ना चाहते हो ता बाकी किसी को दिखाने के लिए पढ़ रहे हो या वैसे यूटूब पे आये थे तुम कुछ मज़ेदार देखने और इस वीडियो में आ गए तो तुम निकल लो समझ रहे हो ना सिर्फ पढ़ने वाले ही इस कलास में रुके हैं सिर्फ पढ़ने वाले जिनको सीखना है और जिन्दगी में कुछ करना है और जिनको बस सिर्फ रोना रोना है कि मुझे नहीं आता मुझे नहीं आता मुझे नहीं आता उनके लिए यहां कोई जगा नहीं है काम करोगे सब कुछ होगा कुछ भी असंभव नहीं है सब कुछ कि इनका आरोही करम करोगे तुम सभी लोग करोगे कि सभी लोग करोगे कि चलो जल्दी लिखो कुछ भी नंबर में डाल दे रहा हूं कुछ चन का इसके लिए नहीं घवराना ठीक है लिखो जल्दी फटफट लिखो यह कलास होती है रात के नो बज़े से लाइव होती है रात के नो बज़े से लाइव या वीडियो कुछ न कुछ मिलता रहता है तो नीचे का थोड़ा सा कट रहा है वो मैं दिखा दूंगा इसके बाद फिर आप नोट कर लो और जितने भी नए साथी हमारे आये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लेना आज का कलास यहीं पर बंद करते हैं क्योंकि बहुत वड़ी कलास कोई पढ़ता नहीं है अगर आप चाहते हो कि इस कलास को तीन गंटे पांच गंटे आठ गंटे पढ़ना तो आप पीवीर स्टडी का एप इंस्टाल कर लो अपनी मोबाइल में ग सब्सक्राइब करें और पढ़िए चाहे पांच गंटे की लाइप पढ़िए चाहे साथ गंटे पढ़िए पूरा जी भर पढ़िए समझ रहे ना पूरा कोर्स इकठा ले लीजिए सब कंपलीट तो आज ही डाउनलोड करें पीवीर स्टडी एप और जाके पढ़ें बिलक हम सिंपल में जैसे भी जोड़ते हैं उसी तरह का जोड़ लेंगे पहला मैंने लिख लिया फिर दूसरा फिर तीसरा इसमें एक चीज का ध्यान रखना है प्यारे साथियों कि आपको डेसिमल के जश्ट नीचे डेसिमल लगाना है सीधा सीधा जैसे मैंने उपर लिखा है नीचे देखो यह तरीका गलत है अगर ऐसा कोई करता है तो यह गलत हो जाता जैसे 0.07 तो ठीक है अगर यह दो गिंती का था अगर इसे कोई ऐसे लिख दे और भाई साहब यह तीन गिंती के थे और इनको अगर ऐसे लिख दिया जाए दसमलो यह 01 तो यह तरीका गलत है यह जो रेड में मैंने साइड में लिख दिया ये गलत है ये पूरी तरह क्या है ये गलत है ठीक है सभी को समझ में आया फटा फट बताओ इनको जोड़ दो भाईया इनके नीचे कुछ नहीं है वन है तो 8 हो गया ये वन इस तरह से आपका 0.18 आएगा option number B सही का लाएगा तो उमीद करते हैं आप लोग समझ गए सभी बहुत ही ध्यान से समझ ये जिनको गड़ित सीखना है class को पूरा देखना हाँ अगर कोई कमी है तो आप बता दो जैसे हम बहुत ही छोटा पढ़ा रहे हैं या फिर बहुत हाइफ हाई पढ़ा रहे हैं या ब हाग जाओ नहीं पूरा देखना है बहुत ज्यादा नहीं पढ़ाएंगे बस 20-30 मिनट पढ़ना है जिंदगी बदल जाएगी अगर गड़ित सीख जाओगे चलो देखो आगे यह तो एक पहला हो गया दूसरा हो गया एक और लिख लो इस तरह का जैसे मानलो मैंने तीसरा कोईश्चन दिया अभी दो कोईश्चन उस चैनल पर करवाया था नहीं तो उसको फिर से करवा देंगे टेंशन मतले ना आप चलो 2.13 और प्लस 0.0001 साथियों इसका करेक्ट आंसर क्या आप गैस कर सकते हो बताओ हाँ या नहीं बोलो गैस कर सकते हो कि नहीं हाँ कुल बिं इसका पहला जो आंसर होगा वह इतना हो सकता है दूसरा आप्शन इसका होगा भाई साहब 0.2136 ठीक है एक आप्शन और होगा और एक आप्शन होगा नौन अप्धीज क्या इसमें कोई गैस कर सकता है क्या कोई कर सकता है विजय अंकुस राज प्रियंकार आज और कोई एनिवन कोई गैस कर सकता है वह सोहन सभी बता सकते हो कि नहीं चलो कोशिस कर लो एक बार फटा फटा कोशिस कर लो यार देखो आप एक बार कोशिस किया करो नहीं मेरा दिल नहीं करता कि मैं बताओ समझ रहो ना हर कोई ट्राई करो गलत सही कुछ कुछ भी ट्राई करो इसमें कौन सा सही है एक बार कोसिस करो नहीं आता कोई बुरी बात नहीं है आपने कोसिस किया आप महान है अरे वह तो गदेयां जो कोसिस ही नहीं करते हैं चलो देखो इसका जहां तक मुझे लग रहा है हो सकता सी वाला आप संसाही हो जाए लेकिन कु कड़ी आ रहा है अंकुस कभी ओके बोल रहे हैं चलो अंकुस देखो कि सबसे पहले पहला टाम हम यहां पर लिख लेंगे 0.003 अब हमें एक चीज ध्यान देना है दसमलों के जश्ट नीचे दसमलों लगाना है यहां पर दसमलों के राइट साइड देखो यहां पर वन और 3 है मैंने 1 और 3 लिख दिया भया हो बाबू हो रजा हो इधर साइड में देखो अगर आप डेसिमल के लेप्ट साइड में तो 2 है कि इसको मैंने लिख दिया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं अब मैंने दो पद यह और यह लिख लिए अभी तीसरा बचा है इंगलिस में स कुछ नहीं जीरो है यह बना इसका रियल में स्ट्रेक्चर इनको क्या करना है जोड लेना है प्रियंका राज समझ में आ रहा है बाई चिरोंजीलाल आपको भी आया ना बच्चा आया ना बावु सबको समझ में आया ना चले अब देखो इनके उपर कुछ नहीं है अगर बाणा घटाना में यहीं घटबर होता है यह चोटे बच्चे को नहीं बढ़ा रहे कख्च्चा दो वाले को यह जो वी चाद्र टेसीट सूपर्टे डेते है डीलेट देते हैं railway group D देते हैं S S C देते हैं जिनको मैत नहीं आती है जिन्होंने competition देने के लिए तो सोचा है लेकिन मैत की वज़ा से अंदर-ंदर सर्मा रहे हैं ये बीमारी किसी को बता नहीं कि मुझे मैथ नहीं आती बिल्कुल एको नहीं आती कुछ नहीं आता यह उनके लिए होती है उमर हो चुकी है 28-30 साल 18-20 साल तो कहां जाके कोचिंग में बैठके किस से पूछेंगे बड़ी सरम लगती है कहीं वो जान गया वो जान गई तो गड़बड है तो कुछ कोई जान कम चल रहा है कि इसमें देखो ऊपर कुछ नहीं यह तीन यह देखो तीन वन यानि टू-पॉइंट वन थ्री थ्री वन एक चीज यहां पर ध्यान देना एक चीज यहां पर ध्यान देना इसे कभी भी दो दसमलों 1331 या फिर 1331 नहीं पढ़ेंगे याद रखना इसे हमेसा पढ़ेंगे 2.1331 ठीक है या फिर एक चीज और यहां समझ लो अगर हम यह ऐसे लिखे हैं न भाईया तरीका समझ लो मैथमेटिक्स का अगर यह ऐसे लिखा है न तो इसे कभी भी चार दसमलों 51 नहीं बोलोगे अगर किसी को बताना है बाकी लिखने की बात तो अलग है इस चीज आप याद रखना दसमलों के बाद जो संख्या होती वो कभी पूर्ल संख्या नहीं होती है उसे एक एक डिजिट गिना जाता है अगर किसी को आपको बताना है तो नहीं तो आप कहेंगे आप पड़े लिके नहीं हो एक दम नलाइक हो बेवकूब गदा है अगर इसे अभी जादा बच्चे नहीं है छे साथ हजार है आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लो भया ठीक है निबेदन है हमारा सब्सक्राइब जरूर कर लो इस पर कॉंपटीशन की कलासे होंगी सिर्फ 15-20 दिन हम इस पर बेसिक पढ़ाएंगे इस चैनल पर 15-20 दिन बेसिक पढ अब ज्यादा बोर ना करें आपको घटाना भी बता दें फिर बाद में रिपीट करवा देंगे ठीक है अभी इसमें क्या और भी कोईश्चन करवा देंगे थोड़ा चेंज कर दें क्योंकि लोग चेंज होना चाहते हैं थोड़ा थोड़ा देर पर चलो 0.321 इसमें से अगर हमें 0.21 सब्ट्रेक करना हो तो कितना आएगा कोई बताएगा मुझे क्या इसका पहला अपसन है भाई उसमें पीछे वाले कुश्चं में ना ना आप दीज़ था कोई भी आपसन सही नहीं था कोई भी आपसन सही नहीं था चलो इसका पहला option हो जाएगा ये ये हां ओके ठीक है दूसरा option इसका हो जाएगा 0.111 0.300 एक हो जाएगा 9 इसका अंसर कोई कोई बताएगा अतुल कुमार आप ही बता दो भया चलो बहुत अच्छे बिरे गुड निशा कुमारी टाइम बेटा डो कलास का टाइम इसका रात नो बजे डेली रात नो बजे से कलास होती है पीवीर स्टडी लहाबाद चैनल पर रेगुलर होती है लेकिन 15 से 20 दिन इस समझ रहे हो ना सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पढ़ते रहें बिल्कुल निसंकोच पढ़ते रहें फ्री पढ़ते रहें अगर आप इसे यूटूब या फेस्बुक पर कहीं भी डेमो देख रहें तो बाकि आप पीवीर स्टडी एप में जाके पूरा इक क्या दो प्रांजल प्रिया कुमारी प्रियंका राज साधना कुमारी बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड़ आप सभी जानते हो कुछ बड़ा बात नहीं है एक चीज भी सेस अपने दिमाग में रखो अगर आपको गड़ी सीखना है आपको बिल्कुल हिचक नहीं करनी परणी अंदर से डरना नहीं है यह कोई बहुत बड़ा शेर नहीं है बहुत बड़ी बीमारी नहीं लोग और तो भो लोग घर दियना गया नकितो चलते हैं और पूलिश देखेंगे तब लगाएंगे पार नहीं लगाएंगे और कोई भी बैक्सीन आ जाए तो गाउं में ऐसा बोलेंगे बहिया कि उसके खिलाब ऐसा बावाल मचा देंगे न कि क्या कहें पोलियो की दवाई आई थे उसके भी मचाये थे देखो इधर समझो इसको क्या करना है सब्ट्रेक करना है 0.321 और यहां पर पॉइंट लगा दो और देखो यह 2 है और 1 याद रहे कि दसमलो के जस्ट नीचे दसमलो उसके बगल जो जैसे है वैसे ही लिख दोगे इधर इसके नीचे कुछ नहीं 0 बढ़ा लो इसकी पूर्ति कर दो अर्चना राय बहुत अच्छे बेरी गूट संजय अंसू ठीक है वन यह वन सब्ट्रेक हो रहा है यह वन और यह दसमलो जहां था वहीं रहेगा इस पे इसको कौंच दो ऐसे यह आपका आप्शन नमबर 20 है नम नहीं बोल पारें क्योंकि हमें पढ़ाना है आप सोच रहों कि सब का नाम लें तो भाईया पढ़ानी पाएंगे ठीक है इसमें से कुछ लोग को लग रहा होगा इनका नाम हम बोल रहें उनका कमेंट भी उनको ने दिख रहोगा लेकिन फिर भी जो हमें कमेंट दिख एक बार घूमें जो नजर में आ गया बोल दिए चलो कि आप सभी समझ गया इसको वैसे घटाने में कुछ है नहीं जादा आप लोग कर ले जाओगे जैसे जोड़ना होता वैसे घटाना होता है चलें आगे बढ़ें आप लोग यह बताओ समझ में आरा ना सबको मजा तो आ रही न कोही दिक्कत तो नहीं हो रही न किसी को बता दो अगर कोई दिक्कत हो रही तो भाईया बिल्कुल भी टैंसान मतले न आप और मैं बार बार बोल रहा हूँ गलास को पूरा देखना भी डेसिमल में दिया है कि जड़ा सब्ट्रेक करके देखो कि देखो कितना आएगा सोच के बताओ चलो जल्दी करो फटा-फट इसको जो पहला अप्षन है 1.0 321 दूसरा अप्षन है 0.00321 तीसरा अप्षन है 1.000 जो जीरो और जीरो हां चौता है नान अब दीच कि देखिए बहुत से साथी ने कमेंट कर दिया इसमें ठीक है बहुत अच्छे राज पटेल बिटा देखो परिसान ना रहो कमेंट ना करो पढ़ाई करो उत्तर तो बताते नहीं तुम हम नजर में कहां से आए उत्तर तो तुम बताओगी नहीं उत्तर बताओ सबसे पहले उत्तर सबसे पहले बताओ चलो देखो इसका ये पहला जो भी नंबर है इसको ऐसे लिख लेंगे प्यार से इज्जत मान सम्मान के साथ उसके बाद दूसरा वाला भी वैसे लिख लेंगे पूरी इज्जत के साथ इसको भी ऐसे लिख लेंगे 1.0032 बस इनको क्या करना है सब्ट्रेक कर देना आपस में सबको समझ में आ रहा है ना सबको समझ में आ रहा है ना चलो अब देखो इसके उपर कुछ नहीं भाईया तो इसके उपर 0 रख लो बराबर हो जाए इसका हिसाब अब देखो क्या करेंगे, इसमें 0 से तो 2 घटेगा नहीं, इसमें से एक उधार ले जाएंगे, 10 में से 2 जाएगा कितना आएगा 8, 10 में से 2 गया कितना आएगा 8, सही है न, ये 1 बचा, ये इसको एक उधार देगा, भाई, घटाना तो तुम लोग जानते हो, अब इसमें तो कुछ करना है नहीं सिर्फ सब्ट्रेक करना है दसामलों के नीचे दसामलों लगा देना है अब अगर घटाना भी ना जानते हो तो बताओ कि जानते हो ना सभी तो 11 11 में से तीन गया आर्ट मुझे लग रहा कोई आपसंट सही नहीं होगा यह नौ और यह 2.1 1.2988 1.2988 आपसंट नंबर डी करेक्ट है कौन है आपसंट नंबर डी सही है सब को समझ में आ रहा ना चलिए कोई अगर किसी को समस्या तो बता देना है कोई दिक्कत है तो बता देना बिल्कुल ठीक है राज पटेल बच्चा आप ज्यादा डिसकस करोगे तो सिर्फ बलाक कर दिये जाओगे ठीक है इसलिए निबेदन है उत्तर बताओ अगर तुम्हें उत्तर नहीं आता है तो फिर क्या करें बताओ उत्तर नहीं हाता आप सीखो पढ़ो कुछ दिन पढ़ो आने लगेगा फिर आप भी बताना आपका भी नाम बोला जाएगा आप अगर यह सोचो सिर्फ नाम के पीछे पढ़े रहो देखो यार एक चीज समाझे लो आप चाहे छोटे हो या बड़े जिंदगी में अगर अच्छा काम करोगे ना तो खुद बखुद नाम हो जाता है और अगर सिर्फ नाम के पीछे पढ़े रहो ना तो नाम नहीं हो इस ठ만पाइब तो प्युदा ऊच्छा काम करो चुब NAM हो । मेरे स्कूल में चार का नाम को सामने सकते हां पाहता है तो सब फ्राइब होता है जो मद्यम में होता है उसका कोई नाम छादा नहीं होता है तो यह घटाना भी आप कर लोगे, अब हम करेंगे गुड़ा, जोड हो गया, घटाना हो गया, आप गुड़ा पे आ गए, थोड़ा थोड़ा सिर्फ concept आपको सिखाना है, बाकि तो आप सब जानते ही हो, आप छोटके बच्चे थोड़ी हो, चलो, इसका correct answer कितना आएगा? चलो बताओ इसका correct answer कितना आएगा पहला आपसंद इसका दो तीन पाँच एक छे जीरो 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 तीन दूसरा है चलो ठीक यह नान आप जीज चलो बताओ इसमें कितना आएगा कोई बताए नहीं मन कोशिस करें चलो बताओ राज पटेल बच्चा बताओ जल्दी बताओ अंसर बताओ तुम फटा फट चलो बताओ अतुल मिस्टरा यम भाई गेमिंग लबली सिंग अंकुस देखो बच्चा तुम अभी तक उत्तर नहीं दिये राज पटेल मिस्टर अभी तुम कहोगे मेरा नाम नहीं बोल रहे हैं तो तुम्हारा नाम में क्यूं बोलूंगा जब तुम आओगे ही नहीं कंप्रटीशन में तो क्यूं बोलूंगा कुल बिंदर कौर बहुत अच्छे अतुल कुमार बेटर तरीका गलत है कुजिश्चन नंबर के साथ आंसर इंक्लिट करोगे सेबन है तो सेबन जरूर लिखोगे अगर ए है तो सेबन बी है तो सेबन बी देखो कुछ भी ना जानो तुम इदर इंटूठो हम जानते हैं कि दस हमलों में बड़ा जملा और दस हमलों का गुड़ा करना हमें आ नहीं रहा है तो हमें काम करेंगे वो क्या है पता है आपको देखो मुझे लग रहा लाल वाले फिल इखना ठीक नहीं है ना कम दिखता ना आप लोगों को पॉल्टेज बहुत कम है इसमें देंसें न करना है वो क्या करना समझो सारी देखो कोई सम्वलो नहीं है यहां पर सारी गिंटि लिखलो जैसे सीफार की खरनहोंबार हैइं और तो बच्चा फाइनल में पाँच अंक पर दसमलो होना चाहिए एक बात याद रखना गुड़ा करने पर दसमलो जितने जितने अंक पर होता सब को जोड लिये जाता जैसे देखो इसमें दो अंक पर दसमलो है इसमें तीन अंक पर दसमलो है यह चार्टी सुनना बढ़ा लो यहां पे दसम्लों और जीरो दसम्लों के पहले जीरो अवस्थ से बढ़ाते हैं यह मैंने पहले कलास में बता दिया है कि यह जीरो क्यों होता है अंसु मिस्रा संजय राजपटेल रोहन ठीक है इसका आपसन कोई भी सही नहीं है डी वाला सही है आपसन डी सही है ठीक है अंसु मिस्रा भी बता रहे हैं बच्चा इसमें देखो यह आउर लंबा है बी में पांच ठी लगाया ठीक है आप लोग लिख लो इसकी मुझे लग रहा थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ानी पड़े आप बढ़ गया कि कम हुआ अब बढ़ रहा है चलो ठीक है अब ठीक है ना कोई दिक्कत नहीं न चलो ओके अलगदम क्लियर है अब तक थोड़ा सा बलर हो रहा था क्योंकि बोल्टेज कम है यहां पर लाइट का बोल्टेज कम हो जाता है चलिए ठीक है तो सबको समझ में आ गया ना सबको समझ में आ गया ना लिख लो फटाफट आगे बढ़ते ही अगला सवाल का जबाद दीजिए अच्छा एक बात मुझे बताओ क्या हम बहुत धीरे-धीरे कोईश्चन कर रहे हैं क्या और तेज करना चाहिए फास्ट क्या 0.001 into 0.1 इसका अंसर कितना आएगा बहिया बता दो चलो चलो बता दो बता दो यह बता दो कितना आएगा कोई बटाये निमन दुर्गापरधान रोसन येंब भाई MSU Gaming ठीक है बौत अच्छा मेनत करो होगा बढ़े को समझो में बताता हूं कि इसमें आपको क्या करना है सिरफ और सिर इसमें one है इसमें भी one ही हे host में करने पर one आएगा one के सीवा वरत कुछ आयागा नहीं हां सिर्फ और सिर्फ क्या आयागा वाना आया अब दीखिए जिन धीन जी नहीं अन्हायम और अगर क्योशन नहीं आया ना न। आणा है नहीं है सबको सबको समझमें आ रही है भहिया अब चाप लो फटाफट आगे बढ़ते हैं चलो जल्दी लिख लो देखिए आगे बढ़ते हैं अगला समझिए आप सभी रेगुलर कलास में आया करिए और पढ़िए सब समझ में आएगा 9 नंबर में चले यह था दसमलो का क्या जोड़ घटाना और गुटा बहुत जादा कुईश्टन सम फिलाल नहीं कर रहे है इसमें आप लोग सोच रहे होंगे कि काहें इतना जादा कुश्चन नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें आगे बढ़ाना है फटा फटा आपको और सब आपको आना भी चाहिए चलो 3 दो यह डिवाइड भाई क्या होगा समझते चलो जीरो पॉइंट जीरो दो लिखो बताओ इसका अंसर कितना हैगा सोच के बताओ इसका अंसर कितना आएगा पहला आप से नहीं इसका 0.16 आएगा दूसरा है 0.016 आएगा तीसरा सोला आएगा चौथा नानों दीज नाइन में A, B, C क्या आएगा जरा सोच के बताओ A, B, C क्या आएगा बताओ जल्दी करो फटा-फट दीर ना करो भी कितना आएगा कोई एनिवन जोति सिंग लबली सिंग संजय अंकूस देखो हम बताते हैं सबसे पहले यह नंबर लिख लो यहां पर डेसिमल जीरो यह गड़बड हो रहा है अरे भाई इसको लिख लिया तुमने इसको अटाओ बाग कचिन लगाओ 0.02 इनको हमें क्या करना है हल करना है सबको समझ में आ रहा है देखो समझते चलो पूरी बातों को समझते चलो उसके बाद क्या करेंगे अब हम ऐसे कुछ समझ नहीं पा रहे हैं यह बगल बगल मुझे कुछ समझ में नहीं रहा कैसे क्या करना है तो इनको हम क्या करेंगे बीच में करेंगे ठीक है मुझे लग रहा है कुछ ज야दा ही चमक रहा है का तरह देखो थोड़ा सा कम करता हूं चलो देखो समझो तो इनको क्या करेंगे थोड़ा बीच में करेंगे है बीच में मतलब अरे ऐसे कर लेंगे यह भाग का चिन अटा के इन र finish लिख सकते हैं कि नीचे भी तो लिख सकते है कि नहीं कि लिखा ऑश सकते हैं कि नहीं या मतलब हो बाढूँ अब अगर तुम ऐसे कर लिए तो इसमें कौन सी डर्राई डोंच पर उपर दस अम्लों not अंक पर बराबर नीचे भी है दसम्लों हो जाएगा खतम फाइनल में 16 बटदो आएगा बच्वा वो सुरी 32 बटदो मतलब 16 इसका अंसर होगा सी नंबर सही है रफ्तार गोलु आ रहा मनोज यहाद हो बहुत अच्छे बेरी गुड बच्चे चलो समझ में आ गया सबको ना य लेकिन यहाँ पर जुगार लग गया क्योंकि दसम्लों बराबर बराबर अंक पर था अरे गधों अगर ऐसा ना होता तो क्या होता जरा देखो इदर साइड में हमारी बात को आप भूरा मत मानना में तो प्यार से बोलता हूं हां कितना बड़ा प्यार है तब ही तुम्हें पढ़ा रहा हूं यहां पर चलो देखो अब बताओ अब बताओ इसमें कौन सा अपसन होगा अब थोड़ा सा कहानी बदल जाएगी अब थोड़ा सा कहानी बदल जाएगी सोच के बताओ कितना आएगा चलो जल्दी करो देर ना करो पांच घंटा ना लगाओ बचबा चलो जल्दी बता दो कितना आएगा सोच के चलो चलो देखो अब इसका आंसर बदल जाएगा ये तो ऐसे ही रहेगा इसके नीचे ये आएगा ये सेटलमेंट कर लेगा अपना अब आप सोच रहे हो कि दसमलो तो इसमें भी दो अंक पर ही है हाँ इसमें भी दो ही अंक पर है दसमलो बटा ऐसा तो गलत है उसके बाद तो हम यहाँ भी जीरो बढ़ा सकते है अब बताओ कितना आएगा सोच के बताओ कितना आएगा इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ये ऐसे कर दें इसका भी दसमलो ये जीरो हटा सकते हैं कि दसंबलों के बाद कोई गिंती है फिर कितना भी जीरो है उसका कोई मतलब नहीं होता है हम वह जीरो हटा सकते हैं उससे भगा सकते हैं समझ गए ना समझ गए ना फिर क्या करेंगे बताओ फिर अब क्या करेंगे देखो आप फंडा समझो अगर मैं एकदम बेसिक चलूं तो इसको थोड़ा बढ़ा करके समझो बच्चा हमने सबसे पहले क्यां करना how to go नीचे से दसमलों में और उपड़ा होगा समझ न हमनेल नीचे दसमलों कितने अंक पर एक अंक पर है तो अगर नीचे एक अंक पर तरह हम वोपर नीचे क्या करेंगे दस से गोड़ा करेंगे six क्या करेंगे दस से गुड़ा करेंगे यह हमारा नीचे का दसम्लों के लिए हो गया काम अब हमें उपर फे भी दसम्लों हटाना है तो हम क्या करेंगे बताओ क्या करेंगे देखो यह फंड़ा लगता है कि नहीं मैं ट्राइ करता हूं उपर नीचे इसमें क्या करेंगे फिर दो अंक पर दसंबलो है तो सव से बुड़ा करेंगे तो चलो करके देख लेते हैं क्या बनता है क्या यह ऐसे सही होता है नहीं होता है देखो यह देखो यहां पर तीन अंक जीरो है न एक यहां पर दो यहां पर तीन है तो भाईया यह इतना हो जाएगा नीचे का हो जाएगा तीन जीरो नीचे हमें एक अंक पर दसंबलो लगाना है उपर कितना पर लगाना है भाई उपर दो अंक पर दसंबलो था ना तो दो अंक पर लगाएंगे क्यों फिर क्या होगा ये 320 बटा 200 बचेगा 1010 काट दो ये तो गड़बड हो गया मुझे लग रहा है बताओ क्या ये सही हुआ कि नहीं आपको एक एक इस्टेप बाई इस्टेप करना होगा चलो जल्दी से बताओ ये सही है कि नहीं कितने लोगों को लग रहा है ये सही है देखो इसको आप कई तरीके से कर सकते हो कुछ लोग तो ऐसे भी कर देंगे बेना कुछ किए बीना कैल्कूलेशन करे ही कर देंगे आप ऐसे समझ लो उट कि करें वह 32 पहिसा है या वह वह क्या है laugh 32 करो फटापपट हो गया सभी कर लिए देखो अब मैं आगे बताता हूं आगे समझो क्या ये सही है कि नहीं सही है अब ये तो इसमें मालूमीन नहीं चलेगा है सही देखो मैं बताता हूं एक काम करो तुम ये 32 बटा 20 बचा है ना भाईया हो 32 बटा 20 को तुम लिख सकते हो दो गुड़ा 10 काम कर लो तोस हीं को कर्टो ये हो गया 16 अब ये हो गया 16 बटा 20 इस फाइनल में 1.6 हो गया है न है कितना प्यारा अंसर में बोलो समझ में आया की नहीं आया समझ में की नहीं तरीका ताहित ना जो मैंने बताया वो गलत नहीं था वह घूमके वहीं गया फिर से लिख लो फटापड लिख लो चापलो वन पॉइंट इसा रहा इसका सही सब को समझ में आये न अन्जली धकड जी अच्या इनका नाम है एगुड़ मॉर्निंग अंजली धकड गुड़ मॉर्निंग इन्होंने अपने नाम में लिख लिया इससे कहीं कमेंड करें तो इनको ग करो देखो किसी को खोड़ के जाना नहीं अगर गड़ित सीखना है बाबू ठीक है अगर आप चले गए नहीं तो मेरा दिल तूट जाता है अंदर मतलब छोटा-चोटा हो जाता तर तुकड़ा तुकड़ा में फिर मैं पढ़ाऊंगा नहीं में बंद कर दूंगा जान लो अ कल्कुलेशन में बच्चे इसी में लटकते हैं कल्कुलेशन में बच्चे इसी में लटकते हैं यह बैटरी लो हो गई एक मिनट मैं इसको चार्जिंग में लगा देता हूं सिस्टम लो हो गया बैटरी भाई थोड़ा सबस यह लो ओके चलू नहीं हुआ भी आप लोग जल इस समय लोग बहुत बिजी चल रहे हैं अब आगला देखो next question number 10 देखिए सिर्फ और सिर्फ calculation अगर आपको आता अच्छे से न तो आप mathematics बड़े प्यार से निकाल ले जाओ कि चाहे कोई भी परिक्षा हो लेकिन calculation में होता है calculation का बाता है जब हमें छोटी-छोटी सारी चीजें आने लगें तो calculation बेतर हो जाता है और कोई भी बच्चा मुझे पता ज्यादा देर पड़ता नहीं है इसलिए कलास को ज्यादा देर नहीं चलाने का कोई मतलब नहीं है न देखो समझो दर्फ नंबर अगला देखो देखो कुछ बच्चे चलेगे तो चार ची बच्चे चलेगे अगला देखो 2.16 डिवाइड वाई 0.8 बताओ इसका अंसर कितना आएगा जरा सोच के बताओ कोई भी रेड कलर में लिखा है दिख तो रहा है कि नहीं दिख रहा है कुछ ज्यादा चमक रहा है क्या बोल्ड बता देना अगर कोई दिक्कत होगी तो बिल्कुल टेंसन मतले न ठीक है ज्यादा चमक होगी तो ब कम हो जाती के अगरे के शेकता चलें पर चलो देखो इसका अंसर कितना आएगा रहका तो देख रहें रेट इस तो दोलब varsa देना कि देटा आप देखना इसका जो पाहला आप संहें वह हो जायेगा ज। कि आड़ से भाग करोगे तो कितना होगा यह कटेगा क्या कि दो तीन 1.32 यह फिनान अब दीज देखिए आपको को सिस करना इसमें से कोई आपसन होगा या नहीं होगा प्रियंकर आज अमिस नीरज अनूप बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड चलिए ट्राई करते रहिए फटा-फट सभी ट्राई करते रहो जल्दी से विल्कुल टैंसन मतल ट्लूफ चलो चलो चलो-चलो-चलो कोई जायेगा नहीं कलास होड़के छलो फिक वह थे सबकुछ गुड है कोई दिक्कत नहीं है बच्चे चलो कि कर मस्त है सबकुत मस्त है एकदम पूरो मस्त है दस में देखो अंकुस का आगया मनोज का आगया अम्रीस का आगया प्रियंका चिरोंजी लाल संद्या देखो इसको ऐसे लिखते हैंगे 2.16 नीचे लिखेंगे 0.8 हमें क्या करना है उपर फे 10 अमलो हटाना नीचे से हटाना एक चीज़ हम यहां पर और भी समझावता कर सकते kommen'tा है और बैसिक ना करें बहुत वैसे समझे तो इसनोब हम एक सम्झावता यह कर सकते हैं कि उपर दोंख पर दसम्लों है नीचे एक अंख पर हैं हमें काम करें उपर से दसम्लों एक अंग 52 खिसका दें और नीचे का दसम्लों खतम कर दें यह हो सकता है कि नहीं बोलो ये समझावता हम कर सकते हैं कि उपर जो दो अंक पर दसमलो है उसे हम एक अंक पर लगा दें ऐसा और नीचे से दसमलो हटा दें क्योंकि उपर रोण कपर है दसमलो नीचे एक अंक पर है अगर ऐसे होता 2.16 और 0.08 होता तब तो भाईया काम बना था जितना तुमारे पास प्रावसानी है प्रॉबलम है उतना मेरे पास भी है दोनों लोग बराबर थे मतलब दसमलो हम पूरी तरह से हटा सकते थे है अगर डोणों पर बराबर बराबर अंक पर दसंबलो होता उपर भी दो Pan नीचे भी दो पर तुल कुरी और आटा सकते दो हैं लेकिन यहां पर दो अंक पर दसम्नलो यहां पर एक लिए dernière रही है शंच मैं कि अंसु मिश्रा लान का बंद चलते चाए बाबु ठीक है अंसु नí चलते चृते blir ग만शलो अपना internet है तो हमें काम कर सकते हैं उपर से था मलों फाइनल में हटा तो नीचे एक जीरो बढा दो क्यों है यह समझ मैं कि नहीं उप इसमयमी मैं कि नहीं नहीं था्प पता नहीं कैसे दिख रहा है चलो ठीक है अब क्या करेंगे अब इसको हमें हल करना है कल्पुलेशन करना है काटो पीटो इसको छोटा करो जितना कर सको बस और क्या करना है इसमें मुझे लग रहा है कोई भी आप संसाही नहीं होगा देखो यह 8 से कटेगा क्या लाइश्ट म की बात करें तो कोई आप संसाही नहीं होगा तो देखो अगर हम इसे 4 से काटे तो कहीं चार से कटने वाला है नहीं दो से कटेगा अगर हम इसे 4 से कटेगा नहीं आँड से 8 दूना 16 आँड से कटेगा ये देखो बार दाम्मा असी आठ दूना सोला यह हो जाएगा पांच बचेगा आठ सते चपन यहीं सही है 27 बटा दस बराबर आएगा 2.7 क्या आएगा भीया 2.7 आएगा बहुत अच्छे 2.7 आएगा कोई भी आपसन सही नहीं होगा कोई भी आपसन सही नहीं होगा समझ में आया ना चापलो फटा फट चापलो बिल्कुल भी टेंसन मत लेना तुम चलो आगे बढ़ें ठीक है बिल्कुल मस्त है सब कुछ एकदम मस्त है कोई दिक्कत नहीं किसी को ना कोई समझ से होगी तो कमेंट करके बता देना कि मुझे दिक्कत हो रही है गड़बड हो रहा है हमारा चलो कि?」 आगे बढ़ते हैं सब को समझ में आया ना डेको यह क्या है कि कैलकुलेसन इसी को क्या बोलते हैं के अगर आप इसे फाइस्ट करोगे बेतर होगा अब आप लोग बताओ मुझे अब मैं बताओंगा नहीं क्योंकि मैं बहुत बता दिया आप तुम लोग कुछ कार नहीं रहे हो चलो कि चलो सभी रेडी हो बताने के लिए कि रेडी हो सबीना क्विस्टन नंबर ग्यारा ले लो मान लो और पॉर पॉइंट ट्री टू डिवाइड भाई नाइन वन तू इसका आंसर कितना आएगा कोई बताए निवन बिना आप संके बिना आप संके बताओ आप लोग चलो जल्दी करो तोईता गोला अर्पीता तू जूबे और पीता जी बताईए जबाब दीजिए आप सभी को पता नहीं है देखिए आप समझे बोर्ड मास रूल जो इसका मतलब है पहले यह हम लोग सीखेंगे इसमें यह तो बोर्ड मास रूल का परयापत कुश्चन नहीं है इसमें कुछ ही चीज़े हैं लेकिन स्टा करना होता है धेर सारे जो साइन है मतलब चिन हैं एक ही कुश्चन में दिया होते हैं उसमें कोश्ठक भी दिया होता मतलब ब्रेकट फिर हमें उसको फाइनल में साल्व करके सिंपलिफाई करके एक अंसर लाना होता है उसका ही एक रूल होता है कि उसको हम सिस्टम से हल करते क्या होता है सभी जल्दी से कमेंट कर दो यह रोप में तो आफ मेंs का या फिर जो अबже होते हैं कुछ जैसे पांच दिया है यह सारी रासियों का जो सिंप्लिफिकेशन होता दूसरे नंबर पर होता है वहीं का मतलब होता है डिवीजन डिवीजन में सोता भाग यह सीरियल है यह बहुत ही कठीन है हिंदी इसकी पोश्ठक तो हिंदी आसान नहीं इंग्लिस आसान है समझ रहे होना सभी आज पटेल आरा समझ में अब देखो यह हो गए तीन लेटर के मतलब यम का मतलब होता है यहां पर मल्टीपल मतलब गुड़ा आप लोग को बिलकुल सुरू से सीखना है और यह बिलकुल यूटूब पे पूरा कलास चलेगी इसे क्या बोलते हैं एडीसन मतलब जोड और यह क्या है सब्स्ट्रेक्शन मतलब घटाना ठीक है क्या है घटाना यह कुल मिला करके पूरा फुल फार्म है बोर्ड मास रूल का रेगुलर कलास देखना हर दिन देखना अगर आप सीखना चाहते हो जादा फे जादा कलास को सेर करिए सबी बच्चे एक साथ आईए यूटूब पर हो सकता बाद में ये वीडियो उपलब ना रहे इसलिए रात में नौ बजे ही देख लो नौ से दस के बीच में देख लो नहीं बाद में वीडियो नहीं मिलेगा डिलीट हो जायागा तो यह मत कहना कि हम नहीं देखे थे इसलिए टाइम निकालो कोई भी काम कर रहे हो काम छोड़ के कलास देखो फिर बाद में काम कर लो सभी समझ गए ना चलो इसे क्या करना है हमें हल करना है देखिए प्यारे साथियों यहां पर अगर हम इसके अनुसार चलें तो क्या क्या है पहले बताव मुझे ब्रेकट है प्रतलब यह समझो आप यह न गई हमने कहीं कुछ नहीं है नहीं है इसमें कहीं गुड़ा का चिननैं helpless राजवन्ती अंसु मिस्रा चिराग थी तीन लोग का कमेंट आ रहा पहले ठीक है नहीं है इसमें है क्या फिर जो कुछ नहीं तो इसमें ए मिनस एडीसन है यस मिनस सब्स्ट्रक्शन है सिर्फ दो चिन्दा है तो दोनों में से मुझे ये बताओ पहले प्लस का आता है कि पहले माइनस वाला भाई इसमें ए पहले है यस बाद में है तो पहले ए मिनस एडीसन पहले क्या करेंगे जोडने वाला काम करेंगे ठीक है च जाएगा तो देखो बच्चा यह 14 भी प्लस में है और यह 5 भी प्लस में वन भी प्लस में है इन सब को तुम जोड़ लोगे तो चौदा पांच हो जाएगा वह नई से 20 सब को जोड़ लोगे तो जाएगा 20 माइनस कदो अब लाइस्ट में जब कुछ नहीं बचा तो घटाई लेंगे मजबूरी में कितना है घटार आएगा सब को समझ में आया सभी बोलो जल्दी से यास यास समझ में आया और हाएगे प्रामिस करोगे खुद से कसम खाके की कला चोड़के नहीं जाओगे अगर गड़ित सीखना है छोड़के नहीं जाना हो सकता है आपको यह आ रहा हो लेकिन अभी बहुत कुछ इसमें हम पर पूरा नहीं मिलेका complete तुम्हें लगेगा कि दो चार टॉपिक सीख के पूरा सीख गयो लेकिन जब competition वाली गड़िद लेके बैठोगे ना तो लगेगा भी कम ही बची चलो आगे देखो question number second 43 plus 3 into 2 minus का है इसमें 9 इसका answer कितना आ सकता है कोई बताएगा कोई बताएगा किरोंजी लाल जी आप ही बतादो बाभू चलो चांदनी कुमारी तभी कोसिस करो एक बार चल दीसे फटा-फट देर ना करो भाईया देखो यार मजा नहीं आती है अगर आप लोग answer नहीं बता सब्सक्राइब करते हो आज यह मेरा सिस्टम में सवारज गया है और यह मैं चुड़ाया भी नहीं इसको छोटा हो रहा है इस वजह से कोई बताएगा देखो बहुत से बच्चों के उत्तर भी आ रहे हैं सपना कुमारी राज-पटेल संजू सोयता गोला और कोई निवन ठीक है सभी कोशिस करते रहो भाई बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड देखो 40 हा रहा है रभी संकर ठीक है अब देखो मैं बताता हूं बहुत ही सिंपल सा है इसमें बोर्ड मार्च रूल का सारा फंसन नहीं है सब कुछ नहीं इसम यम-a-s है तो पहले यम करेंगे फिर ए करेंगे फिर ias करेंगे तो समझो इधर सायड में यम करेंगे फिर क्या करेंगे यह स करेंगे ओके व्हय है लियक्ते चीप सब्से पहले एम करेंगे मतलब मल्टिपल तीन का दो में गुड़ा छे और माइनस यह नौ यह पहला इस्टेप हो गया दूसरा इस्टेप में ए करेंगे मतलब एडिशन करेंगे तो यह प्लस में है यह जुड़ेगा तो तिरालिस छे कितना आएगा चालिस आएगा अंजली कुमारी बहुत अच्छे सबना कुमारी आरती गिरी और सल बर्मा ठीक है वोसी साप लोग करते रहो बाकी कोई टैंसन ने लेना अगर आपको गड़ित नहीं आती है गारंटी हमारी है कि आपको मैत आएगी मैत आएगी नहीं दोड़े सरपट दोड़ेगी बुलेट ट्रेन की स्पीट से ज्यादा तेज दोड़ेगी बस आपको क्या करना है पढ़ते रहना है कुछ कुछ कुश्चन से हमने यहां पर बनाये हुए हैं और कुछ आसान कुश्चन भी आप देखोगे पहले जब ना थोड़ा confidence बढ़ेगा एक च बढ़ेगा अंदर से खुसी होगी मतलब मन लगेगा आपका कि नहीं मुझे पढ़ना चाहिए अगर आप बढ़ा सा कुश्चन लेकर बढ़ जाओगे नहीं आएगा तो नीद आएगी निरासा लगेगी फिर पढ़ने का मन नहीं करेगा इसलिए छोटे चोटे बढ़ो इ अगर आएगा तो फिर आगे काम बनता गया यह थोड़ा चोटा कर लो भाई यह ऐसा नहीं तो क्या है न अभी अगर दसामलो गयरा हो गया तो थोड़ा बढ़ा हो जाएका कोई बताए ताहुल कुमार बच्चा उत्तर बताओ लबिंग संजू राज पटेल चलिए बताए चल्दी करिए देर मत करिए फटाफट देखो अब क्या करना इसमें इसमें अगर देखो तो जैसे जैसे हम कुईश्टन पर आगे बढ़ रहे हमारा बिस्तार हो रहा है मतलब extension हो रहा है को रहा है कि नहीं पहले जो मैंने किया उसमें सिर्फ जोड़ना घट घटाना घुड़ा भी था अब की वाले में देखो जोड़ना घटाना घुड़ा भाग सब है बोलो है कि नहीं है ना भाईया तो चलो सबसे पहले क्या करेंगे कोई बताएगा सबसे पहले क्या करेंगे तो है नहीं अधर फंसन तो इसमें है नहीं जैसे इसक्वार अंडर सबसे पहले करेंगे कानग यह पार्ट करेंगे प्लास वाला करेंगे तीन नं करेंगे नित्लाइश्ट में सबसे बाद में चुक्चा बचा खुचा चार नंबर फे इसको करेंगे सबको समझरा Ayam क्लास को पूरा देखना मैं फिर से बोल रहा हूं अगर सीखना है तो पूरा देखना जाना नहीं बीच में चलो तो बच्चा सबसे पहले भाग करेंगे बाबू उसके पहले कि जितने भी फंसा ने उसको ऐसे जो भी नंबर है वैसे लिख लिए तो एल था पुलस का चिन था इसको हल कर लिए इसका काम खतम हो गया पाकी का जो जैसे बचरा बच्चा उसे लिख दोगे माइनस का दो गुड़ा का चार बस हो गया जितने चिन है उतने लाइन में लगेगा दूसरे लाइन में क्या करेंगे गुड़ा करेंगे यह दूसरे नंबर पर मल्टीपल था आ मुदा माइनस हाट हो जाएगा फाइनल में हो जाएगा छे इसका आंसर कितना आएगा सिक्स प्रियंका राज बहुत अच्छे राज पटेल रभी संकर तोयता गोला तंजू ठीक है आप लोग देखो एक बार कोशिस किया को रोबस बिल्कुल टेंसन मतलेना हिम्मत नहीं हार आते हैं ऐसे स्टूडेंट आते हैं ऐसे गल्स जो काफी ज्यादा एज के हो चुके होते हैं मतलब लाइस्ट उमीद होती है कि मैथ की वज़ा से नहीं मिल रही है मैथ की तो जिम्मेदारी हमारी है बाकी और सब्जक्ट आप पढ़िए और जो सिस्टम गढ़बढ हुआ ह जिसमें आप पढ़े लिखे लोग चुनाओं में भी भाग लीजिए बाई तभी तो कुछ बदलने वाला है ना कि पढ़ाई की कीमत भी लोगों को मालूम होनी चाहिए ना इस देश में सबसे ज़्यादा इज्जत मान सम्मान होता है तो नेताओं का होता है और चुनाओं का होता है बाकी टीचर या पढ़ाई या स्वास इसका कोई मतलब नहीं कोई माइन नहीं कोई मतलब वरियता नहीं मिलती कि यह सबसे बड़ा क्या है कि मतलब क्या आगे जाने तो चलो नहीं तो यह हमारा रास्ता ही चेंज हो जाएगा अगला देखो 14 का इसका आंसर आप लोग गेस करिए प्लस थ्री इंटू सेवन इसका आंसर कोई बताएगा क्रिष्णा गुप्ता बताईए जब आप दीजिए एक एक अभी इसमें कुश्चन और भी है थोड़ा सही और आगे बढ़ेगा इसको मुझे मिटाना पड़ेगा चलो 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 चीजें सामिल हो गई है ना इसमें कुछ और चीजें सामिल हो गई है चलो बताओ कोई बताएगा एनिमन लबिंग संजू मानसी कोई बताएगा भाई कोसिस करो यार देखो कुछ भी बताओ तुम गलत सही कुछ बताओ कमेंट करते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोग कोसिस कर रहे हो कमेंट ही नहीं करते हो तो फिर बहुत गंदा लगता है चलो ठीक है आप चलो देखते हैं सबसे पहले अभी आपने देखा था यह जो बोर्ड मास रूल का यह जो नाम है इसी नाम के अंदर सब है अभने क्या देख था पहले ब्रेकट करते हैं कुछ ज्यादा ही चमक रहाएका मुझे लग रहा है कि फिर करते हैं और वाला जो होता उसको करते हैं इसको मैं थोड़ा सड़ीक अब फिका दिख रहा है प्रियंकर आज का तेई सारा है चांदनी कुमारी कभी आ गया कृष्णा गुपता देखो बच्चे सबसे पहले इसमें ब्रेकट तो है नहीं हो है मतलब अधर या आफ तो एक प्रकार सी अधर है मतलब क्या यह ना तो जोड़ है ना घटा ना गुड़ा भाग में से नहीं है ब्रेकट भी नहीं है तो सबसे पहले यह हल करेंगे इतना तो इतना जब हम हल करेंगे तो क्या होगा आपको पता है इसको कहीं दूफरी जगा लाकिन इप्टालो यह इसका मतलब सिर्फ इतना ही हुआ इससे जादा कुछ नहीं हुआ तो यह कितना हो जाएगा भाई काट तीन गुड़ा साथ माइनस दस डिवाइड बाइड बाइड दो पहला इस्टेफ हो गया अब देखो थोड़ा सा छोटा हो गया की नहीं छोटा हो गया ना सेजल जैसवाल लेट नहीं होना है ठीक है देखिए अननमबर स्क्रीन पर जो चल रहा है ना बाबू उस पर अगर आ अपना नाम के साथ में जॉइन कर दिया जाएगा उसमें क्लास की लिंक आती है और टेलीग्राम चैनल पर सबसे ज्यादा तो उसको जॉइन करो चलो पहला इस्टेफ हो गया अधर वजो था फंसन इसमें मैंने इसको हल कर दिया दूसरे स्टेफ में हम क्या करते हैं यह मैं लेकिन जब 10 में 2 का भाग होगा तो 5 कि इतना समझ में आया ना यह कलास उनके लिए होती है जो मैत से उमीद छोड़ चुके हैं मैत की वज़ा से बहुत बड़े टेंसन में हैं काफी ज्यादा परिसान है हमारी कोसी से ना उनको मैत में माश्टर बना देंगे बिलकुल टे यह 3 सते 20 माइनस का 5 बाकी का जैसे है वैसे लिए दो गे उसमें कोई बदलाव नहीं होगा जैसे है वैसे लिक दोगे बाकी का ठीक है चलो यह देखो फरिंग ओपरिंग तो नहीं हो रहा है न ठीक है कि इतना दिकत दो रहा है ना नीचे अब 2 चिन बचा यह यह प्लस है माइनस है प्लस प्लस जूड जायागा यह हो जायगा 28 नीचे दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं 28-5 फाइनल में आयगा 23 कितना आया 23 कि तब को समझ में आया देख लीजिए मैं सामने से हट गया हूं छूप गया हूं आधा दिख रहा हूं एक आख दिख रही दोनों नहीं दिख रही है आप लोग को क्वेश्चन दिखना चाहिए एक आया समझ में आर्तिगरी आपको भी आया परसा सिंग क्रिष्णा गुपता लबिंग संजू सिवकांत सुकला राज पतेल सबको आया समझ में जल्दी से सभी बोलो यस फटा फट यस और सभी साथी चैनल को सब सब्सक्राइब करेंगे यह आपके परिवार का तीसरा चैनल नंबर दो के नाम से ना पर अभी आप देख रहें सभी सब्सक्राइब करेंगे जितने हमारे साथ ही है और सेसन को लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है जिससे कि हम और भी दिल से पढ़ाएं अभी तो पूरा दशने कि भी द् gi आ रहा है अधिलहाल हम उनेग्याने वाले का मैं surf Altman सब्सक्राइं लेकिन इसको आमें क्या करना भी इसको हमें थोड़ा प्यारा बनाना है पर जब प्यारा बन जाएगा ना तो फिर दिल लग जाएगा इसमें और आपको पता है जहां दिल लग जाता महां क्या होता है नींद नहीं आती न और क्या क्या होता है वो तो सब जानते हो न तुम लोग जानते हो न चलो नींद नही आता है दिल को करार नहीं कि बहुत सारी बिमारियां हो जाती है ज्यादा अगर हम ध्यान देंगे तो और बढ़ जाएंगी इसलिए चलो कुष्चन पर चलते हैं कौन सा हो जाएगा छठा नंबर डाल दो कि आप कोश्ठक भी हम लगाएंगे क्योंकि अब तक कोश्ठक कोश्ठक तो लगाते नहीं थे यह टू प्लस सेबन माइनस का नाइन क्या लिखोगे माइनस का नाइन और इंटू थ्री देखिए अब हम धीरे दीरे बिस्तरित कर रहे हैं इसको अब इसमें कोश्ठक भी आ रहा है प्रेकट भी सामिल हो रहा है ना हो रहा ना सामिल अब तक कोश्ठक वाला नहीं था अब मुझे यह बताओ स बहुत बेतर होता है कुलबिंदर कौर कौन है भाई बार-बार कर रहा है एक ही कमेंट अगर बार-बार कोई कापी पेस्ट करेगा तो उसे एकदम से बलक कर देंगे मिस्टर राज पटेल समझ रहे हो ना बच्चा राजवंती कुछ लोगों को कमेंट मुझे बड़े से पेस्ट कर देंगे दुबारा कमेंट नहीं आएगा कि समझ गए ना चलो कि बी-ओ-डी-म-ए-स बॉर्ड मास का मतलब यह हुआ फिर अदर जो भी इसमें दिये रहेंगे सबसे पहले हम करेंगे भी मिन्स ब्रेकट अब ब्रेकट का भी रूल होता है यह ब्रेकट चार प अ एक्टिए इससे होता यह रहते हुआ इसमें भी होता है सिस्टम क्या होता है है ऊग्ण कहीं किसी कुष्चन में चारों कोश्टक दिये हैं तो सबसे पहले छोटकव़ा कोहल करते हैं एकदम छोटकव़ा उसके बाद उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर सबसे बड़ा. जैसे देखो घर मेना सबसे बड़े की कदर नहीं होती अगर चार भाई हो तो सबसे चोटा ज्यादा पेरा दुलारा होता है. समझे रहो ना? और अपसोज की बात है मुश्में से किसी में नहीं है. न चोटे में न बड़े में चलो देखो तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे चोटा कोश्ठकल करेंगे हाँ नाम तुम्हें बताया नहीं ये बड़ा कोश्ठक है ये चोटा कोश्ठक है एक ठी जो ऐसे तेड़ा मेरा बनाया था यह मझला कोषठक है और जो ऐसे खींचा था वो रेखा कोषठक है है intéressant सबसे पहले इस में छोटा कोषटक और करेंगे यह को इसके पहले जो भी जैसे हैं इनको ऐसे लिख देंगे 14 कि तोटा कोषठक में पहले से था उसको मैंने लिखाब कि अगे ना किसी को कुछ दिक्कत है नहीं न किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं न चलो आगे बढ़ें कोई 99 बता रहा है ठीक है कोसिस करो बहुत अच्छे बच्चे देखो भई आब क्या करेंगे अब हम बड़ा कोश्टक करेंगे लेकिन बड़ा कोश्टक के अंदर ही तो सारी कहानी है इसमें फिर क्या करेंगे फिर अंदर में गुड़ा का चिन है और माइनस का चिन है तो पहले क्या करेंगे गुड़ा करेंगे तो सारे को जो भी कर लो सिम्पल सी बात है 149 कितना हो जाएगा 126 और माइनस नौट रिक सब्ताइस कि ठीक है कि 99 आएगा इस हिसाब से तो कितना आएगा 99 कि कुछ गड़वड है का इसमें कि 10 डिवाइड बाइड दो एक कुष्चन पूरा लिखा ही नहीं गया था ना उस हिसाब से ठीक है जितना लिखा था उतना ठीक है इसमें और भी थोड़ा विश्तरित था तो थोड़ा आंसर इसका छोटा हो जाता अंसु समझ में आया अतुल कुमार आपको भी आया तिराग क्योंका अंत्राहुल ठीक है सब को समझ में आया तो इस तरह से साथियों आप लोग यह कुष्चन कर ले जाओगे ना बोलो कर ले जाओगे सभी बोलो यास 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 कर ले जाओगे ना यस बोलो यास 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 सभी कर ले जाओगे नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टें से चलते हैं तो यह बताओ बच्चा 6 और 8 का LCM क्या होगा चलो कोई भी बता दे 6 और 8 का LCM क्या होगा और LCM जैसा कि आपको पता है यह तीन लेटर से मिलके बना है तो भाया इनका मतलब होता है लिस्ट L E A S T इंगली से तो होती ना कॉमन कॉमन मल्टीपल अब यह नाम हो आपको कम समझ में आएगा सिर्फ आपको बेसिक फंडा समझ में आएगा जो आप समझना चाहते हैं वो मैं बता रहा हूं बस आप देखते जाओ ठीक है इसका कोई आंसर बताया कोई नहीं बता र गलत है जो जो दो बता रहे सब का गलत है बड़े एकदम क्या बोलू में इतने गंदे हो तुम लोग LCM कहे रहा है रहा है इसे आता है दो हो इसका LCM पता नहीं कहां से गिरे हो तुम चलो HCM दो होगा बच्चा LCM दो नहीं होगा अध्य को समझो least common multiple इसे क्या बोलते जानते हो लगुत्तम समाप वर्ते हिंदी में इसका नाम जो होता बड़ा ही खतरनाक है हिंदी नाम यह होता है लगुत्तम समाप वर्ते यह वर्तक नहीं होता है महत्तम समाप वर्तक होता है HCF में ठीक है क्या होता है महत्तम समाप वर्तक उदर साइड दिखेगा हाँ दिखेगा समाप वर्तक यह इसके हिंदी नाम है तो देखो इदर साइड में समझो हाँ बिलकुल 24 हो सकता है ठीक है देखो एक्चुली LCM होता क्या है यह एक यानि एक ऐसा मल्टीपल एक ऐसा गुड़ज जो इन दोनों से कट जाए दोनों नंबर से आप समझ रहे हो ना मतलब इनके पापा को खोजना है यानि यह दोनों जिसके पुत्र हैं आप समझ गए LCM का मतलब यह है समझ गए कि नहीं यानि 24 है मतलब ऐसे समझ लो आप यह क्य हैं 24 के दोनों क्या यह पेटे हैं पुत्र हैं मतलब पुत्र पुत्री यह कुछ भी समझ लो तुम समझ में ना लेकिन in BCF में में उल्टा होता है एक च हैसे में Karlों एक हो जाते हैं उनके बच्चा एक हो जाता चोटा वो डूंटा उनको देखो कैसे जैसे blues इसमेफ में की बात करें शेए तो इनका HCF क्या होगा? दो होगा क्या होगा? दो इसका मतलब ये कि ये दोनो गारजियन है जिनका ये पुत्र है समझ में आया? यानि इसमें क्या है? इस दो से ये दोनो नंबर कटने चाहिए समझ में आया? इस दो से ये दोनो नंबर कटने चाहिए और इसमें क्या होता है कि इन दोनों से ये कटना चाहिए दोनों में अंतर समझ में आ रहा की नहीं बताओ जल्दी सभी बोलो दोनों में अंतर समझ में आ रहा की नहीं अभी हम गड़ी किताबी ग्यान नहीं पड़ रहें अभी हम सिर्फ इसको समझ रहें बेवहारी की रूप में बताओ आया समझ में की नहीं यह LCM है क्या है यह LCM है इसका मतलब यह है कि दिये गए इन दोनों नंबर से यह कटना चाहिए पूरी तरह कमपलिटली डिवाइड होना चाहिए मतलब 6 से भी और 8 से भी लेकिन इसमें क्या होता है HCF में इसमें थोड़ा सा सीन अलग होता है यह क्या है एक्चुली फैक्टर है इसमें यह होता है कि इस नंबर फे यह दोनों कटने चाहिए दोनों कटने चाहिए बात समझ में आई ना आई ना समझ में सबको समझ में आई ना आई सबको समझ में मोनिका सिंग कल बोर्ड मास खतम हो गया बोर्ड मास में जो बेसिक पढ़ाना था जीरो लेबल वो उतना ही था उतना ही पढ़ाना था इसके अलावा बिस्तरित कलास के लिए यहां पर टाइम नहीं है फिर टाइम study app में जाके वहां से देख सकते हैं detail में सब पूरा फुल ठीक है चलें आगे बढ़ें लबली सिंग कमेंट ना करिए ज्यादा कलास पर ध्यान दीजिए सब को यह मतलब समझ में आया तो सभी बोलो यास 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 रोबिन कुमार राजबिसाल सपना वरसा ठीक है च हम का मतलब क्या होता है अभी मैंने बताया कि वह क्या होता है वह या क्या होता है उनका पापा होता है उनके दो बच्चे होते हैं है तो चलो अब हम नियम सीखते हैं अब क्या करते हैं अब हम नियम सीखेंगे इनके नियम सबसे पहले एक आसान सा नियम यह सीख लो कि कोई संख्या हैं जो आपस में अभाज हैं मतलब कोई भी दो संख्या जो आपस में अभाज हैं मतलब ऐसे अभाज को जैसे मैं अजनों तीन है और दो हैं मतलब एक परकार से यह समझो कामन फैक्टर , इनके को स्बाहन न हो तब इनका , K commercial क्या होता जानती और इन में ! कोई नियम नहीं लगाया जाता है इनको देख करके उत्तर बताया जाता है कितना होगा आप जानते हो देखो समझ लो कुछ चीजें आपको सीखना है यहां पे कोई नियम अभी हम नहीं पढ़ा रहे हैं इस तरह कि कोई भी दो संख्याय हो या दो स्याधिक हो जिनके आपस मे कोई common factor नहीं मतलब plus ubiqu literal structure Catch a means containMS are amazing to get a condemnation for pharmacy नहीस उनका कुछ हो जाता है समझ में आए ना उनका LCम क्या हो जाता बत्चा उनका गुणध्all हो जाता बाबू ठीक है याद रखना तो इनका जो LCM होगा इन का गुड़ा करके बनेगा छे आएगा कितना आएगा छे सब को समझ में आया इसी तरह से अगर दूसरा देखें मानलो हमने लिखा 11 और तीन तो इनका जो LCM होगा भाया वह 11 तीज़ा ही 33 होगा लेकिन अब तुम इसका मतलब यह न सीख जाना किस सब में LCM निकालने के लिए गुड़ा ही कर देते हैं नहीं ऐसा हर जगा दाल नहीं कलती देखो समझो दोनों संख्या जो भी है दो है या तीन है कितनी भी है उनमें कोई भी कामन फैक्टर नहीं होना चाहिए अगर कोई कामन फैक्टर नहीं है तो उनका LCM निकालने के लिए उनका बेज दो कि यहां भी उचाला हो जाया काहे को यह सब बेज रहे हो चलो एक और बताओ जैसे दो तीन साथ इसका LCM कोई बताएगा अभी हम किसी रूल पर नहीं चल रहे हैं अभी हम आपको ऐसा फंडा सिखा रहे हैं कि तुम बीना कुछ करे जान जाओ लेकिन हाँ जो स्कूल लाइफ में हैं ऐसा दिमाग ना लगाना वहां पर ने गुरुजी तुमको जीरो दे देंगे कहेंगे यह दिमाग यह नहीं लगेगा बस आप यहां से सिर्फ आंसर समझ सकते हो लेकिन अगर आप स्कूल लाइफ में हो जैसे मान लोक अच्छा 10 तक या उसके नीचे हो तो नियम से ही लगाओगे मतलब आठ तक हो फिलहाल दस में तो कहीं अलसीम आता नहीं हां सबको समझ में आया ना बरसा सिंग आप अपना कमेंट पर ध्यान दीजिए ठीक है चलिए समझ यह इनका लसीम क्या होगा भया पहले देखो दो है तीन है फिर साथ है यह सभी आ पल्टीपल कर लोगे 42 आएगा यही क्या होगा उत्तर होगा यही क्या होगा अंसर होगा अच्छा ही बताओ ललकी बाली पर निया विदिख रही कि नहीं भाई हां कुछ ज्यादा ही चमक है का मुझे लगता है चमक कुछ ज्यादा होती इस वोजा से थोड़ा सा कम दिखत है का वैसे रेड़ वाला भी दिखता है लेकिन कम दिखता है न चलो यह आप लोग रूल समझ गए मतलब समझ गए न तो इस तरह का एक और बताओ वैसे तो आप समझ गए हो एक और दे रहा हूं बस चलो जैसे मान लो चार पांच और तीन इसका LCM क्या होगा तीनों का भाई कोई बता दे मुहमद साकी बाप ही बता दीजिए चली बताइए इन तीनों का LCM क्या होगा इसमें कुछ नहीं करना है अगर उनके कामन फैक्टर नहीं है तो उनका गुड़न फल ही उनका क्या हो जाएगा LCM हो जाएगा और HCF के case में क्या होगा इस तरह की संख्याओं का HCF हमेशा 1 होगा क्या होगा एक होगा याद रखना बस बस इतना ही याद रखना इससे ज़्यादा कुछ नहीं याद करना है समझ गए न तो बस आप समझ गए न हम जो कहना चाहते हैं लेकिन एक बाद ध्यान रखना बहिया कलास को पूरा देखना बागू कभी भी जब भी पढ़ना समझ रहे हो न कलास को पूरा देखना बिल्कुल छोड़ की नहीं जाना बाद में ये कलास यूटूब पे उपलब्द रहेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है इसलिए जब लाइब होता तब ही पढ़ो जिनको भी पढ़ना है रोज रात नौ बजे से बाद में कलास यूटूब से हट जाएगी तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है लाइब सभी आओगे टाइम पे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा एक उत्साह बढ़ता है कि बच्चे ज़्यादा जुड़े हैं यहाँ पे दस लोग देख रहे हो बाद में हजार लोग देखो तो बाद में नहीं मजा आती लाइब में जुड़ो सभी जुड़ो शुकांत सुकला चिराग भई मुझे चिराग पासवान याद आते हैं इनका नाम से रितिक सिंग ठीक है अब देखो अब हम क्या करने वाले है यह तो आप समझ गए हाँ इनका अगर LCM की बात करें तो गुड़नफल होगा चार पंचे 20 20 याई 60 इसका उत्तर आएगा अगर इसमें हम HCF की बात करें हाइस्ट कामन फैक्टर तो वह वन होगा क्या होगा वन अब हम नियम पे चलते हैं जो नियम है जो रूल है उस पे चले ठीक है रूल पे चलो सभी बहिया रूल पे चलो देखो रूल पे चलो क्या इदर साइड में अब भाई साहब रूल पे चलो अब दो और चार का LCM बताओ देखो यह उस तरह का कुईष्चन नहीं है आप कोग इतना छोटा काय दे रहे हो इतना छोटा तो सब को आता है ले उनके दिल पर हाथ रखके एक बार देखो धड़कन कितनी तेज हो जाती है अगर मेत का कुईष्चन आता है तो और इतनी सरम लगती है कि किसी से पूछ भी नहीं पाते हैं तो वह उनके लिए पढ़ा रहा हूं जिन्होंने उमीदें छोड़ दिया मुझे मैत आएगी भी उनको आएगी खुज हो जाओ एकदम दिल से आएगी पक्क्या आएगी देखो चमझो कैसे करेंगे पता है सबसे पहले बहुता है एक भाग भी धी होता है और एक होता है गुण कंड बीधी तो talked method से हम अंब पहले वैसे कर लें तो जादा अच्छा रहेगा मारकमें थोड कोई जाएगा नहीं सभी जितने भी साथी हमारे जुड़े है ना वह इस सेशन को लाइक करने तुरंत देर ना करें तुरंत लाइक करो भाई देखो यार अगर आप लोग भी थोड़ा सा उत्सा बढ़ाओगे ना तो कलास में चार चांद लग जाएंगे समझ रहे हो ना हां हिंदी भी कुछ पढ़ते जाओ चार चांद लगना का मतलब क्या होता जानते हो क्लास को लाइक करिए और दोस्तों में भी सेयर करिए आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं आप समझते चलिए थोड़ा आप समझे थोड़ा हम दिखतो हूँ ना कोई चुपके वाला काम नहीं है कि मैं यदर साइड छुपा के खड़ा हूं लेके सब लोग देख लो । चलो है सपना कुमारी आँरा समझ में देखो जिनके कमेंट आते हैं उन sırण ही क्याते जिनके नहीं aक मुझे ढ़ा हूं He आई गाल तो हम कौन सब्धेड करें आप यह बता है अगर गुडन-खंद विधी चाहते ही तो तो भी लिखके कमेंट करो भी फार बाल और भाग विदी चाहते हो तो ए लिखो ए फार एपपल आम आदमी और आत है ना सब यह सही तो होता है चलो मैं हिंदी की बात कर रहा हूं इंगलिस वर्ड नहीं चलो तो कौन सा में थेड़ से किया जा भाई को सबसे पहले हम क्या करेंगे दोनों नंबर के फैक्टर करेंगे अलग अलग तो इसके क्या होता है गुड नखंड हो घुक होता है जिनको यह भी नहीं आता वह पिछली क्लासे देखें जो अभी तक पढ़ाए गई है मैंने गुड़नखंड बताया है इसमें क्या करते हैं भाई सहब इसमें जो नंबर दोनों में कॉमन हो दो नह धो लो हम बोलो हमिन 500 क्ोंद है अब क्या करोगा नीछे लिखो एलसीम आफ description of other 46 1 यंदी वाले लिख दो 2 और 4 अचार का लासा इसको हिंदी में लासा बोलते शालते हैं तो जो दोनों में common है उसमें से एक नंबर यहां जाएगा यह समझो जो दोनों में common था वह तो लि VIC या जाता है उसके बाद जो लाश्ट में बचता है ब आगे timeल बोलेंगे लोग गाली देंगे जो घमेंगे गिसको कोई भी साथ ही नहीं है इसका तर्थ को भी इसमें साथ मिला लेते हैं और इनका गुड़ा कर देते हैं आप कहोगे फिर फायदा क्या हुआ जो common था उसको भी लिखे हो जो नहीं था उसको भी लिखे हो तो फिर फायदा क्या हुआ यह करने का यह करने का यह फायदा हुआ कि जो यह दो बार था ना एक ही बार आया मतलब आइस से कि जैसे कहीं कोई सम्मेलन हो रहा है कोई मीटिंग हो रहे कोई परोग्राम हो रहा है तो उसमें एक एक लोग को एक परिवार से इंट्री है जो husband wife है उसमें से एक है आएंगे husband भी आजाए wife भी आजाए वहीं पर लड़ाई हो जाए तो सारा मामला डिश्टर्व हो जाए इस वज़ा से उसमें से एक ही आएंगे आप समझ गए ना और जिसके ना husband है ना wife है वो आ सकता जैसे यह यह अकेला था यह दोनों डबल थे इसलिए इसमें से एक है समझ गए ना आप समझ गए आप तो समझ गए ना इनका multiple कर लो यह हो गया चार इस तरह से आपका अंसर हो गया चार मैंने अभी अभी पहले इसके बारे में बहुत अच्छे से समझा दिया कि यह LCM होता क्या है यह नंबर है यह एक आfit नंबर है कि जिसमें दो से भाग करें तब भी पूरा-पूरा कड़ जाया जीरो बाए चार से भाग करें तब भी पूरा-पूरा कड़़ जीरो आए सब को समझ में आई दूना देखो भाई अगर आपको मैहित नहीं आती तो कलास को पूरा देखना मैं बार-बार बोल रहा हूं कलास को पूरा देखना छोड़ के वीच में ना जाना अगर वास्तों में सीखना चाहते हो तब बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना और हां नहीं सीखना चाहते हो तो बहुत सारा चैनल यूटूब पे मिल जाएगा खूब खोजलो बिल्कूल दिल लगा कोजलो YouTube पर खूब सारा चैनल मिल जाएगा कोई 4 वीडियो डाला है कोई 40 वीडि़ियो डाला है कोई 20 वीडियो डाला है पूरा कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि तुम पढ़ोगे ही नहीं किसी किसी की बीडियो 10 स्केंड देखो गए किसी का दूए मिनिट देखोगे तो कुछ नहीं होने वाला किसी भी चैनल पर देखो लेकिन उसी पर हर दम देखो पूरा कलार भी समझ में आएगा याद रखना ठीक ना हम ये नहीं कह रहे हैं तुम यह नहीं देखो कहीं विजा देखना जो भी वीडियो देखना तब समझोगे चलो अब थोड़ा बड़ा पंद्रा और दस के लसीम क्या आएगा भाई का है को यार आज पता नहीं क्या हुआ है सब कुछ गिरी जारा यहां पर लग रहा है कुछ ज्यादा ही बढ़ गया है क्या बोलते हैं उसे गुरुत्वा करफण थोड़ा थोड़ा साइंस भी हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि मैत बड़ा बोरिंग लगता है साइंस में म मोनिका सिंग कि चलो ठीक है अब हम कमेंट के लिए कुसी को नहीं रोकेंगे कुछ भी बेजो गाली दोचाजितना ठीक है हाँ मैंने भी सोचा है देखते हैं तुम लोग का कितनी हद तक जा सकते हो चलो कुछ भी बेजो चलो देखो 10 और 15 केल्सियम क्या होगा कोई बताए यह 30 आएगा बीबेक पाल सपना राज ठीक है बहुत अच्छे देखो बच्चे इनका भी आप क्या करोगे फैक्टर करोगे तो बच्चा फैक्टर में वन सब में रहता है यह कैसा है ना यह गाओ कि क्या है बाबुजी है कोई भी प्रोग्राम होता पारटी होती जरूर प और लिव दोनों ऊसको भी लेंगे उसके साथ साथ जो कॉमन नहीं है उसको भी लेंगं मतलब कुल मिला के यह समझ लो तुमकी 15 और 10 को कट जाएं बहुत ніżा ने लेकिन छोटी से चोटी संख्या चोटी से होनी चाहिए ऐसे देखो soort 수가 कट जाएगा क्या कि लेकिन एकानी कि तीस एक ऐसी संख्या सबसे चुट की जो कि यह तो बहुत करते हैं राज पैल क्या करने समय क्या प्रदेइ किसको बोलお願いします खार ह मैं लड़ाई कर लो गूसा ले लो तो छलो देखो तो जो दोनों में पहले उसको देखते हैं थो इसके बाद देखो वन से तो कोई मतलब नहीं होता भाई इससे कोई मतलब नहीं क्योंकि कोई फरक नहीं पड़ता इस नंबर से तो अब दोनों में क्या कॉमन है यहां पर लिखो LCM of या फिर लासा 10 कामा 15 ठीक है तो भाईया इनका कामन क्या है 5 है इसके अलामा बच क्या रहा है यहाँ पर एक नंबर बच रहा था कौन कौन सा एक ठी तो 3 बच रहा एक ठी दूई बच रहा है तो 5, 3, 15, 29 इसका क्या हो गया अंसर सबको समझ में आया उमीद करते हैं सभी LCM सीख गए है सीख गए ना भाईया LCM सीख गए ना बाबू सभी कि नहीं सीख गए सीख गए ना देखो यार बच्चे कम हो रहे हैं मैं नहीं पढ़ाऊंगा जान लो जिनको नहीं पढ़ना तुम सभी चले जाओ पहले चलो निकल लो जल्दी से जिनको नहीं पढ़ना किवल खेलने के लिए आयो तुम चले जाओ और हां अगर लग रहा है कि यह आ रहा है ना तो आप जल्दी जल्दी उत्तर बता दो और सबसे पहले इस क्लास को लाइक करो चलो जल्दी करो इस क्लास को सभी साथी लाइक करो देर ना करो चल्दी करो फटा फट देर ना करो और कुछ बढ़ने वाले हैं चलो बहुत मजे ले रहे हो ना चलो बताओ अरे इको ऐसे लिख दो अनतीस चलो इस कुईस्टन का जबाब दो कितना आएगा इस सेशन को सभी लाइक करो भाई देर ना करो और चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलना आपकी भी कुछ जिम्मेदारिया हैं अगर आप उसे निभाते चलेंगे न तो भीना कहें प है ना तो फिर सिकायत की कोई बाती नहीं बचेगी वजा ही नहीं बचेगी तो हम कुछ कहेंगे इनए जो भी मन करेगा हम भी कर लेंगे नितेज अन्सू सोनू जीतेंद्र जर्दारी इनका नाम है और मैत कमजोर है जर्दारी साहब नाम तो बड़ा जोरदार है आपका फ कोई आंसर देगा भाईया देखो गुड़न खंड विदी एक होती है एक होती है भाग विदी दोनों विदी से करेंगे यह दिखेंगा क्या ठीक है देखो तो पहले हम यह नंबर ले लेंगे 48 जो भी यहां पर लिखा है यह 42 चाहें जो पहले लिखो कोई फरक नहीं पड़ता है जो नों के फैक्टर करेंगे अलग-अलग क्या करेंगी गुड़न खंड करेंगे दोनों के ठीक है देखो समझो इनके फैक्टर कैसे करोगे आप सबको पताया मैंने बताया है देखो दो दूना चार चार दूना आठ फिर आठ दूना सोला और सोला ती आड़तालिस यह होता है न सभी जानते हो न कोई इसका उत्तर बताया नेशू बेगम आरा समझ में देखिए ठीक है मैं बताता हूं जाने दो दो दूना चार दूना आठ आठ दूना सोला और सोला ती आड़तालिस देखिए यह कैसे आता है प्रिये साथियों थोड़ा सा ज्यादा बलर हो रहे का क्लियर तो है ना इसक्रिन कुछ ज्यादा इस यह पड़ गई मुझे लग रहा है इसमें तो तीन सो चब्विस बता रहा कोई इसका अंसर जो भी है वैसे इसका करोगे तो दो दूना चार नहीं यह ऐसा बनेगा ही नहीं दो से काटा होगी किस आएगा तीन से काटा होगे साथ से तो तो त्याहीं छे सते बैयालिस तातियों देखो यह गुड़ा करने पह अनृटालिस आना चाहिए इसका क्या फैक्तर है फैक्तर निकालना मैं पीछे की कलासों में बता दिया है दो दूना चार दोना आठ दूना आठ दूना सोला तिया खरतालीस ठीक है तो दोनों में जो कॉमन है पहले उसे करेंगे जो 42,48 equal एक तो दो है दोनों में common और एक क्या है तीन है इसके अलावा अगर हम देखें तो इसमें बहुत से ऐसे नंबर है जो बैचारे अकेले अकेले सिंगल सिंगल में है मतलब दोनों में नहीं है ऐना ऐसा जैसे इसमें देखो यह दो बच रहा है इसको भी क्या करेंगे इसम जो कर लोना रोका किफने है दो त्याइन चे दूना बारा दूना 24 दूना 48 48 का 7 में गुड़ा करो और आएगा राजबरमा आरा समझ में रितिक सिंग आएगा ना कोई किसी को डाउट रहान से देखो समझो आगे तो ये क्या था LCM निकालने का गुड़नखंड भी धी था जो आप लोगों ने सीखा कैसे मैंने क्या क्या किया हैक्टर किया इनके गुड़नखंड किये दोनों नंबर के जो कॉमन था उनको एक ही बार लिखा उसके बाद जो जो बच रहा था किसी में कॉमन नहीं था जिनके जोड़े नहीं बन रहे थे उनको भी लिख लिया जाता इसी तरह से आप इसमें hcf भी find कर सकते हो hcf वो होता है मतलब इसका मतलब होता है highest common factor तो जो दोनों में common है सिर्फ वो ही hcf होगा बाकी कुछ नहीं होगा तो hcf में क्या होगा भाई साहब hcf में होगा बाबु एक तो दो का और एक तीन का मतलब final में 6 hcf 6 आएगा कितना आएगा 6 आएगा अगले प्रस्न की तरफ आगे बढ़ते हैं लोग आप सीख रहें LCM 85 और 9090 इसका क्या होगा भाई यह बताओ यह थोड़ा pen में सही कर लेता हूँ 85 और 90 का बताओ क्या होगा चलो बताओ सभी बताओ चल्दी करो कितना आएगा संजे ठीक है कोशिस करो नहीं यार सभी कितना आएगा 85 और 90 का कितना आएगा देखिए जैसे हम गुड़नखंड विधी से कर रहें इसी तरह से हम भाग विधी से भी करेंगे लेकिन सबसे पहले हम एक एक कंपलीट करेंगे मतलब यह नहीं कि इसमें भी टांग अड़ा दे उसमें भी अड़ा दे और हो ना कोई नहीं एक विधी आप सभी अच्छे से सीख जाओगे तब हम दूसरे पर चलेंगे उसके पहले नहीं बाद में वीडियो नहीं रहेगा जो लाइब में देख लें देख लें जो बाद वाले हैं ना बाद में वीडियो रहेगा ने यूटूब पे देखोगे क्या बाद में नहीं रहेगा 85 और 9090 देखो इनके क्या करेंगे पहले फैक्टर करेंगे क्या करेंगे गुड़नखंड करेंगे तो साथियों अगर हम 85 के फैक्टर करेंगे आपको पता है पहले ये 5 से ही कटेगा फिर 17 से कटेगा क्यों भाई ठीक है इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न क्योंकि हमें मालूम है जब हम यहां 85 के फैक्टर करेंगे पचासी के तो यह 2 से 3 से तो कटेगा ही नहीं नहीं कटेगा और सीधा फिदा पांच से ही कटेगा और अगर इसका देखें तो इसके तबाई बड़ी लंबी कहानी है दो से कटेगा फिर से 3 से कटेगा जो त्याइए छे तरीक अठारा अठारा पंचे नब्बे तो इस तरह से अगर हम इसके LCM की बात करें देखिए समझो तो यहां पर हम अगर लिखे LCM आफ 85 कामा 9090 इकल जो दोनों में कॉमन है जैसे 5 नंबर क्या है दोनों में कॉमन है तो सबसे पहले हम इसको यहां पर नोट करेंगे यह 5 उसके बाद चुकि हमें लिखना LCM है अब दोनों में जो कॉमन नहीं है जो भी बच रहा है सब को लिखके गुड़ा कर देंगे सब को किसी को नहीं छोड़ेंगे सब को ले लेंगे तो बहिया उपर फिलेते हैं, पहले 17 बचा था इसको ले लिया, फिर ये 2 बच रहा था इसको ले लिया, आगे दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे 3 बच रहा था इसको भी ले लिया, एक 3 और बच रहा था इसको भी ले लिया, सब का मिला करके गुड़ा कर लो, म अधारा पंचे नबबे और नबबे का गुड़ा करना है बच्चा सतरा में ये तो तुम करी लोगे तब को मालूम है बहिता 179 कितना होता है 179 एक सो सत्तर होता है तो बच्चा एक सो तिरपन ये हो गया बाबु और एक्टी सुनना हो गया ये अंसर हो गया 1530 कितना आया 1530 आया चिराग बच्चा तुम्हारा 1440 कैसे आ रहा है कि नंजे कुमार यादो इनका आ रहा है ठीक है और कोई किसी का आया सीतल चौधरी कोशिस आप लोग कर रहे हैं अच्छी बात है चुकि हम लोग सीख रहे हैं बेसिक गड़ी जिनको मैं थाती है उनकी इस कलास में कोई जगा नहीं है उनको इसमें जूड़ना ही नहीं है वह कंपटीशन वाली कलास देखें पीवियार स्टेडी चैनल नंबर द होती है पीवियार स्टेडी एप में उपलब्ध है इनको देखना वह डाउनलोड करके देखें चलिए तो यह हो गया अब आपका तीसरा एक और पुजिश्चन हम देंगे सबसे पहले आप लोग जबाब दोगे 112 और 180 का अंसर कितना आएगा यह बताओ तो एक बार यह मारकर मुझसे लग रहा है रूठा टाइप का है इसमें मैं थोड़ा सा देख लेता हूं बहरा था भी है पिर यह रुक भी गया जंदन कुमार बताईए जबाब दीजिए वाई चलो जल्दी करो कि बताईए नहीं नहीं मार के नहीं भगाएंगे जिसको आती है वो भी इसी में रहें वो तो आप लोगों की प्यार मुहबबत है आती भी है फिर भी देख रहे हो तो चलो अच्छी बात है चलो राज पतेल बेटा तुम comment के लिए हम आते हो तुमारी आत्माँ ही कह रही है कि मेरा Comment आया बस पढ़नें नहीं आते हो नहीं ऐसका अंसर नहीं बताया कोई यह नलाइक कॉन सी कर रहे है मेरा कमेंट आ रहा चý नहीं सब लोग आ रहा है सब लोग तीर रे रहा है देखिए राज बर्मा का उत्तर आ गया बहुत अच्छे बयान जी बेरी गुड आपने कोसिस कीया बाकी के नलायक वैसे देखो कमेंट करे जा रहे हैं उत्तर नहीं बता रहे हैं रादे स्याम जी बहुत बहुत थेंक्यू आपको चलो देखो बाई समझो यह 112 इसमें स्याही भरनेस पता नहीं कहां चली जा रही है कानी कौन सी बिमारी हो गई है यह पतलब चल नहीं रहा है और 180 यह अब निकला पचला जम गया था आगए देखिए इसका क्या करेंगे एक एक का फैक्टर करेंगे जैसे इसका दो पूड़ा फिर क्या होगा दो हमें पता है इसका फैक्टर ऐसे करते ना भाई जैसे 112 हो गया दो से काटा दो चौड़ा फिर सबसे कटा यह क्या करेंगे 171 क्या बोलते हैं कि तो यह 20 से कटा रह ना इसके बाद एक सेबंता मैं ने लिख दिया है इसी तरह से इसके विए आप लोग कर लोगे देखो जो दो से काटोगे 90 आएगा फ्र 2 से काटोगे 45 ऩ니다 है कि पन्दरा आएगा फिर तीन से काटोगे फिर पांच से काटोगे पता नहीं सही है कि नहीं गुड़ा कर लो दू दूना 4 312 बारा पंचे 60 60 का 3 में गुड़ा कर लो तीन चंग 18 ठीक है वोई बताएगा इसका LCM कितना आएगा रितिक सिंग बता रहे हैं 5040 आएगा बहुत अच्छे रितिक जी आपने कोशिज किया भरपूर कोशिज किया थैंक्यू आपको चलिए अब समझते हैं ठीक है तो मित्रों अब क्या करते हैं इसमें इतना करने के बाद हम लोग एक काम वो करते हैं कि इसका जो भी सभी में कॉमन है दोनों में उनको पहले अंडर ग्राउंड करते हैं मतलब घेरते हैं यह दोनों में कॉमन है ठीक है और कोई नंबर दोनों में कॉमन है नहीं अब नीचे लिखेंगे LCM of 112,180 इक्वल कितना है बहुत ही प्यार से पढ़ना बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करना है जल्दी करना है जल्दबाजी नहीं यह दो ठीक है एक दो इसमें दूसरे वाले का कॉमन का इसके बाद क्या करते हैं जो सब में कॉमन नहीं है उन सब को सामिल कर लेते हैं LCM तो यह क्या है गुरुद्वारा का बंडारा है सब को मिलता है देखो समझो पहले जितने डिजिट कॉमन थे दोनों में उनको लिया गया अच्छा कुछ लोग सोच रहे होंगे फिर यह कॉमन करने से फायदा क्या होता है आखिर जब बाद में जो बचता है सब को लिख दिया जाता है तो बिना कॉमन अमन करे वैसे सब को लिख दो फिर यह बचने व वैसे गिने तो एक, दो, तीन, चार, इनकी संख्या चार है, जैसे उस दिन बताया था कि अगर कोई मीटिंग हो रही है, उसमें ये कंडीसन है कि भाईया, मिया भीवी, यानि खत्बैंड वाइप में से दोनों में से एक ही लोग को सामिल होना है, दोनों आ जाएंगे तो खत होता है इसमें, दोनों नहीं, एक ही गिनती, अब इसमें दो बच रहा था, इसमें भी दो बच रहा था, इसमें साथ बच रहा था, इसमें तीन बच रहा है, अभी तो उधर लंबा दिख रहा है, एक तीन और बच रहा है, और एक पांच बच रहा है, ठीक है, अब क्या कर कर लो बसानसर हो गया इतना तो सबको आता है इसमें तो कोई बहुत बड़ी बात है नहीं लो दो दूना चार इबसाल हो गया एसको करड़ कर लए हैं không कि और कि आडं़ पंधरापल ह हमने इसको तीन पार्ट में कर लिया क्योंकि बहुत बड़ा हो जा रहा था बहुत बड़ा हो जा रहा था अब इसका फिर से गुड़ा कर लो फाइनल में सोला एकम सोला हासिला एक सोला दुना बद तीस एक ताय तीस और यह पंदरा भाई यह तो सब करो ने यार कल्कुलेशन अब यह भी मैं करके बताऊं फाइनली डारेक्ट लिख दूँ यह को छोटा छोटा पार्ट में करते हैं हमने क्या किया यह बहुत बड़ा दिख रहा थ सब्सक्राइब कर लिए तो 336 आ गया पंदरा से इसमें गुड़ा कर दो हो गया फाइनल क्यों हो गया ना कि पंदरा शक्का नब्बे हासिल कितना आया जीरो यह कौन सी गड़ी थे भाई नब्बे ऐसे लिखा जाता है जीरो वहां लिखियो तो हासिल आया नो और पंदरा 45 45 445 55 45 का 4 हासिल आया कितना वांच और पंदरा शक्का पांच बारीव 50 50 500 कुछ थो ऐसे भी तो यह इंको यह यह भी नहीं पता इसको पड़ेंगे क्या हम पढ़ेंगे बता होべरा अच हजार 40 ना पढ़ेंगे अच्छा एक बाद बताओ ऑं इस लिखा इसको जानते हो इसका क्या मतलब है यह कितना है कि या बोलेंगे उसको 50,000 लिखा है कि 25,000 की एक लाग की पाँच लाग क्या लिखा भाई चलो बताओ जिराग जी बताइए जब आप दीजिए राज बर्मा प्रियंका सिंग रभी संकर रोबिन पोहिनी गुट्टु सरोज पुझमा ठीक है ट्राइए करो फटाफट सभी ट्राइए कर अगर इसमें अचिसीएफ की बात करते तो कितना आता बताओ जो भी मैंने किया कितना आता है राज बर्मा अतुल कुमार ठीक है बहुत अच्छे बेरे गुड़ पांच लाख लिखा है क्या लिखा है पांच लाख यह सब तो बहुत ही छोटा-छोटा मतलब है रॉपिक एक परकार सही से तो हर कोई जानता है लेकिन फिर भी कुछ लो बेसिक मैत वाले बच्चे ही जुड़ते हैं और वो हर दिन नए जुड़ते हैं क्योंकि इंडिया में 20% लोगों को ना मैत में कुछ नहीं आता है 20% लोगों को मतलब गड़ित में कुछ मालूम बेटा पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो बस नंबर नीचे चल रहा है डंड गुड़नखंड विधी उसमें क्या करते हैं गुड़नखंड विधी में दोनों नंबर के ऐसे फैक्ट रालाग अलग करते थे यह बारा और अठारे आप सबी पढ़े हो पड़े हो न, सम्झो फिर, तो अब ऐसे हमें नहीं करना है, अब हमें एक काम करना है कि जो भी नंबर का LCM find करना है, उन दोनों को इस हराई के अंदर लिखना, ऐसे इस तरह से, ठीक है, तो हमें एक ऐसा नंबर चूज करना है, जिससे ये दोनों गिंती completely divide हो जाएं, पहले तो यही कोसिस करनी है, और अगर ऐसा नहीं होता है, तो फिर हम एक एक नंबर target करके completely divide करेंगे, तो आप लोग मुझे ये बताओ सभी बच्चे, कि कौन सी ऐसी गिंती है, छोटी से छोटी, जिससे ये दोनों कट जाएंगे, ये मैं एकदम basic rule बता रहा हूं, ये competition के लिए नहीं बता रहा हूं, competition के लिए तो इसका LCM 36 हो जाएगा, बस हो गया, competition अगर देना है तो इसका LCM 36 हो गया, देख के बता दूँ, मैं तरीका बता दूँ, ट्रिक बता दूँ, जुगार बता दूँ, लेकिन ये competition में आएगा नहीं LCM करने को, बड़े-बड़े question करोगे, उसमें ये छोटा सा इतना बड़ा पार्ट होगा, उसमें का, तो मैं बेसिक सिखा दूँगा ना, तो कभी भूलोगे नहीं, अगर ट्रिक बताओंगा तो बूल जाओगे, राज बर्मा, मनोज यादव, रिंकी सिंग, कौसल, रोहित, दुर्गेस, ठीक है, सभी बच्चो ऐसी बात नहीं है, तो अब वो भी तरीका ठीक है, जो कहते हैं कि पहले दो से ही काटेंगे, जब तक कटे का, उसके बाद ही किसी से काटेंगे, ये भी तरीका ठीक है, तो अब दोनों कट जाए किस से काटेंगे, वो गिंती है तीन, तो तीन दून अच्छा, तीन तरीका लेकिन भाया अब यह दोनों अलग-अलग समुदाय के हो गए अब इन में बनना नहीं है किसी तरह कोई कर लिया ना तो बड़ा हंगामा हो जाता है यह अब दोनों ऐसा में क्यूं बता रहा हूं कि इसमें महाल ऐसा बनाया गया इस देश में कि लोग इसको बहुत जल्दी सम बनते थे आज तो लोग नाम धरम संपरदय समुदाय पता नहीं क्या क्या पहले से खोजते हैं तब पढ़ते हैं पढ़ना है नहीं बात वो सब करो खतम चलो आगे बढ़ें अब यह किस से कटेगा यह दोनों सब अलगला गिंती से कटेंगे तो अब इनको तीन से भी कटेगा दो से भी कटेगा तो पहले हम तीनी से काट लेते हैं एक चीज देखना अगर यह थीन से दो complete divide नहीं होगा तो इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे इसको ऐसे ही लिख देंगे बस कुछ नहीं करेंगे ऐसे लिख देंगे और यह तीन एक कम तीन कितना तो तुम लोग जानी रहे हो इसमें किसी को कोई परिसानी हो तो बताओ रोहित कुमार कुछ समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा ना बच्चा चलो देखो उसके बाद दो से काड़ लो आप यहां पर क्या लिखोगे लसी यम बराबर जो जो आए है देखो दो फिर तीन और फिर क्या है दो यह मैं थोड़ा सा क्राफ लाइन मार दे रहा हूं चलो उम्मीद छोड़ चुके हैं गड़ित से जिनको मैं नहीं पुछाता है उनके लिए हम कलास चलाते हैं यह कंपटिशन वालों की कलास इसी चैनल पर प्लेइलिस्ट में उपलब्ध है और पीवी आरे स्टडी एप में उपलब्ध है ठीक है समझ रहूं ना बच्चा चलो तो अगला कुईस्टन में चलो देखिए आपको आना सब कुछ चाहिए और जो बिल्कूल बिंदास एकदम टेंसन फ्री होके आएंगे ना फिर वही सीख पाएंगे जिनको जल्दी है ना बच्चा निकल लो जल्दी जिनको थी ना वो चले गए मैंने ट्रक में देखा था पी दीरे दीरे से कि चीजें समझ में आए यह नहीं कि दंडा किये रहो बस जल्दी जल्दी गपर गपर बोले जाएं और तुम कुछ समझो लिखो या ना लिखो बस यह लगे कि हां आज तो दस मिनट में पचीस सवाल कर लिए हैं पता चले 25 में से तुयोट नहीं आ रहा है तो फिर ऐसी पढ़ाई से का मतलब है मतलब वही कि जितना खाओ हजम हो जाए थोड़े खाओ देखो यह कोई बताएगा इसका अंसर क्या जो बड़े एक्सपर्ट है चल दी जबाब दे नीरज कुमार असोक बताओ भी बताओ कितना आएगा देखो सिंपल है ऐसे आपको पहले यह बनाना है मतलब हराई बनाना जिसे हम बोलते हैं धियाती भासा में अचारा और 24 यहा जाए कंपलेटली तो भाईया बाबू यह दो होगा दो नौ अठारा चौबिस का अधा करोगे बारा आएगा और यह गदो जिनको यह फैक्टर वक्टर नहीं आ रहा ना यह कलास नंबर तेईस है आज जाके कलास नंबर पहली दूफिती फिरी चाउथी देखो अधार यह जिनको यह भी नहीं हा रहा कि कईसे हो रहा है यह सब कौन सा ग्यान लग रहा है वो जाके उसको देखें क्योंकि हमारे यह नहीं बिल्कुल जड़ बुद्धी वाले बच्चे हो देचे है उनको हम बहुत अच्छी बुद्धी वाले बना देते हैं समझ रहा जब तक दो से कटेगा तब तक इसको काटो अब अब मैं दूसरा थोड़ा सा फंड़ा बदल देता हूँ उसमें मैंने अलगतर लगाया था दोनों बेसिक है दोनों सही है जब तक दो से कटे काटते जाओ यह 9 नहीं कटेगा इसको चुप चाप ऐसे लिख लो बिना छेड़े छाड़े ऐसे सीधा सीधा यह नो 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 और दो तिया ही चाप देखो भाई दोनों की जोड़ी एक जैसी हो गई बस जुगार लग गए आप चलो देखो अब यह तीन से कट जाएगा तीन तरीका नो तीन एक कम तीन हाँ बन दो जा तू भाई रुको एक आधा मिनट चलो कुछ आत्मा को सांती मिली अभी नहीं एक मिनट रुक जाओ भाई चार्ज नहीं है चलो ठीक है हो गया तो अब यहां पर क्या लिखोगे LCM बराबर LCM बराबर दो गुड़ा दो गुड़ा दो तीन बार था और गुड़ा तीन दो दुना चार दुना आट तरीक चौबिस पही गलत है यार यह तो फिर कहां गलत हुआ अच्छा अभी तो दादा बचे ही है नीचे यह तीन एकम थीन यहां पर नीचे वण वण आ जाना चाहिए इस बात कब इससे ध्यान देना तो भाईया यह दो दूना चार दूना आठ त्रीक चौबिस दियां और चौबिस दियां कितना होगा तीन चौब बारा तीन चौब बारा हसिल एक तीन दूना च्छा एक साथ बारत कर देखो भाईया लसीम का मतलब यह होता बाबु की वो छोटी से छोटी संख्या जिसमें जिसमें तुम दोनों से भाग करो बारी बारी तो पूरा पूरा कट जाए बात्तर में चाहे अठारा का भाग करोगे चाहे 24 से भाग करोगे पूरा पूरा कट जाएगा जीरो से सपल आएगा ठीक है तो समझते चलो हम बहुत ही बेसिक फंडा बताते हैं एकदम बिलकुल स्टफ इस्टफ बाई स्टफ तुमको पढ़ना है नहीं हां जानते होगी जो लोग थोड़ा एजड होंगे अगर 18 सा पूरा पूरा प्लान से मतलब है कि वह अगर हो थोड़ा जादा अगर बहुत कुछ पढ़ाना है सब कुछ लाके तुमरी खोपड़ी पटक नहीं कट्थ है दबा जाओ लेकिए पता नहीं कहां से आज आते हैं त्थीस गया लिस इसका बताओ तुमको आता है न मिस्टर कहां गए क्या नाम था इनका मैं इनको डूंड़ने वाला हूं पता नहीं कहां गया दूर्गेश सोनी सोनी महराजी यह बताओ इन दोनों के LCM कितना होगा तुम जट से बता दो मैं चेंज करके समय करन पढ़ाने लगो बताओ दूर्गेश जी बोलो हो की नहीं अब चल बसे अच्छा तुमको भी जल्दी थी जिनको जल्दी होती हो चले जाते हैं तो इनका क्या करोगे कोई बत बनाएंगे एक लाइन खीचेंगे दोनों नंबर यहां पर लिखेंगे 37 और 42 अब इनका फैक्टर करेंगे एक एक नंबर से बारी बारी और उसके बाद फिर क्या करेंगे फैक्टर करने के बाद आगे बढ़ेंगे तुम कहां से आ गये हैं है चलो किसी को कोई हैरानी परसानी नहीं ना आरेन बच्चा तुम बहुत ज़्यादा मूं बना रहे हो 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 गया समझ में है सबको इसका LCM क्या होगा तो चाचा इधर देखो LCM बराबर दो दो मतलब दो बार क्या है अरे उधर जगा नहीं इसलिए हम ऐसे लिख रहे हैं तुम इसको सीधा-फीधा लिख ले न एक लाइन में ठीक है दो दुना चार तीयां बारा तीयां 36 36 का साथ से गुड़ा करोगे बच्चा तो साच्छंग 42 और साथ तरीक 21 214 252 आएगा मतलब समझ रहे हो ना दद्दा लोग देखो बताया नहीं ता कौनों अंसर गलत LCM बता रहे हो अवन कुमार कहां थे गुरुदेव अभी तक तुम हां कहां थे तुम अभी तक चलो देख लेते हैं कहरें गलत तो एक बार तो से कटा 18 आ गया ठीक है दो से कटा यह नो आ गया तीन से काटा ता साथ तीन दो दुना चार तीयां बारत यहीं 36 साथ चंग 42 सात्रिक 21 21 24 25 ठीक है बच्चा देखो तुम्हें अभी सीखने की जरूरत है ललूलाल अभी पढ़ लो ठीक है अभी पढ़ लो तब ठीक होगा चलो यह हो गया लिखलो स्क्रीन साथ ले लो भई रानी साहनी जी बिल्कुल सही है बिल्कुल बेरी गुड सब्सक्राइब और ठीक ठाक होना सबी चलो अब देखो मैं यही फिर करूं कि आठ वार इसमें और क्या पढ़ाना था टाइम अभी काफी है न यह हो गया आपका LCM हो गया गुड़नखंड विधी हो गया भाग विधी हो गया बड़े-बड़े नंबर कभी कर लोगे कि नहीं इस तरह से फैक्टर करके बोलो पहले यह बताओ सभी सीख गये जल्दी से बोलो यास और हाँ यह कलास को पहले लाइक करो सभी लोग जितने कि वह कुछ लोग ज्यान कुछ जादा देते हैं तो मुझे पसंद नहीं है चलो और जितने भी हमारे नए साथी हैं हमारे नए महमान है यार है मित्र है सखा है जो भी आप समझो वह चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे तूरं देर नहीं चलो जल्दी करो भया उसके बाद अब ही मैंने एचसी अफ नहीं पढ़ाया तो ठीक है वह भी बताओंगा लेकिन पहले आप लोग लाइक कर दो तब चलो हट जा अब तुम हट जा तुम्हारा काम खतम है जरूरत है अब यहीं आएंगे छे लोगों ने किया बस बाकी लोग अभी तमासा देख रहे जल्दी से सभी लाइक करो फटफट और चैनल सब्सक्राइब करो तभी आगे कुछ होने वाला है इसमें तुम्हारा कुछ का देखो इधर अब हम क्या करेंगे क्या करेंगे है किश्चन है छे 12 है क्या होता इसके बारे में पीछे में कई कलास में डिसक्राइब कर चुका हूं बहुत बार बता चुका हूं अच्छे से के समझों है इधर साइड में तो हम अब भाग विदी करेंगे बच्चा गुडंखंड विदी तो पुराना जमाना हो गया कर लिए भाग विदी से HCF करेंगे ठीक है तो देखो आप तरीका सीखलो सारा बाकी करना या ना करना उससे कोई मतलब नहीं है चलो देखो समझो बच्चा जिनका HCF करना होता है ना उनसे क्या करते हैं दोनों का ऐसे भाग करते हैं इसमें दो गिंती है जो बड़ी गिंती होती उसको इसके कोठरी के अंदर लिखते हैं और जो छुटकी होती ना उसको दरवज्जा के बाहर बस और इसको भाग करते हैं ये 6 दूना 12 ये कि बात और सुनो इसको साइड में नहीं करना यह मुख्य है ऐसा नहीं कि यह रफ वाला काम है इसको बगल में कर दो उत्तर इधर लिख दोगे नहीं ऐसा नहीं करना बच्चा यहां पर क्या लिख होगे HCF इक्वल क्या 6 कुछ लोग सोच रहे होंगे छुटका हुआ HCF हो गया दो नहीं HCF का मतलब होता हाइस्ट कामन फैक्टर वो बड़े से बड़ा फैक्टर वो बड़े से बड़ा गुड़नखंड जिससे दी गई दोनों संख्या है या फिर जितनी भी संख्या का निकालना है सब्सक्राइब हो जाएं उसको क्या बोलते हैं बाबु HCF बोलते हैं तो HCF कितना हो गया 6 अच्छा इक बात बताओ अगर इसमें एक ठी और आजाए छुटका हुआ आजाए भाई देखो यह मानलो भाईया भावी है आपके अब उसमें एक नया प्रोड़क्त लांच कर द प्रोड़कों को कुछ ज्याद है समझ में आएगा अब इक सियव कितना आएगा मैं कोई नहीं बात तो है नहीं नहीं सब इसे बतारा हूं कि आप किसी में सब सीख जाओ करने का तरीका जो है वही रहेगा लेकिन थोड़ा साल लग हो जाएगा वह कैसे पता है इस तरह से चाहे जितनी संख्या हो जाए जितनी संख्या हो जाए तब कर लोगे देखो तो बच्चा इसमें क्या करोगे कोई भी दो गिंती ले लो पहले वस्ते कोशिस करो कि पहले चोटी-चोटी दो गिंती ले लो तो हम छे और दो को लेंगे छे में दो से भाग करेंगे ठीक है समझ रहो ना उसके बाद यह 2 3 6 यह कट गया हो गया 0 तो आप कहोगे कि क्या यह एच्छी अप यहीं आ गया नहीं अभी कनफॉर्म नहीं कि एच्छी अप 2 है कि नहीं अब फिर क्या करेंगे जिससे लाइश टाइम यह कटा जैसे दो से कंप्लेटली डिवाइड हुआ है तो बच्चा दूसरा वाला गिंती लोगे ठीक है जो एक छूटा था और इस से जिससे यह कटा था लाइश टाइम में उससे भाग करोगे बारह यह भी पूरा-पूरा कट गया ना तो एच्छी अफ कितना हो गया यहीं लिखोंगे न इसमें होता है उसमें इतना मज़ा नहीं आती है जैसे आप देखो कहानी क्या होती समझो अब समझो जिनको भी घड़ित सीखना है पूरा क्लास देखो प्यार से यह बुलट वाली छोरी का गाना दीजिए देखो एक छी नलायक पता नहीं कहां से आ गया यारामकोर मैं इस इस देखो इदर समझो आपको इसमें नया बताने वाले वह नया क्या है वह भी समझो अब सीखरें भाग विदी से इसको पोचना पड़ता है बिगोना पड़ता है सुखाना पड़ता है देखो यहां पर जैसे अगर हम आपसे बोले हैं कि भाईया हो बाबू हो इनका ऐसे करो तीन का पंदरा का और आठ का इनकाज सीख करो तब देखो कईसे कहानी होती है ऐसे होगा ही ने फिर करके देखो चलो करो कितना आएगा पताओ कितना है इनका सीख कितना है भाग विडी से ही करना है फिर उत्तर नहीं बताना है तरीका भी करके दिखाना है कोई बताएगा इनका उत्तर तो वह ना आएगा लेकिन कैसे आएगा पूरा कहानी क्या समझो कि सबसे पहले कोई भी दो गिंती ले लो छोटी-छोटी मान लो बने ले लिया आठ और तीन भाई यह भी अभी देख रहो बहरा एकदम कि आँए देखो समझो छोटी-छोटी दोनो गिंती ले लो बच्चा उनको भाग करो तीन से भाग किया तो तीन दुना छे कटाने पा गया दोना इसके बाद क्या करते हैं जानते हो कि नहीं तुम जानते हो यह अलग हो गया इसमें सेसपल बच रहा है आप क्या करोगे अब जो सेसपल आ रहा है वह भागफल बन जाएगा ऐसे इसकी एक नई व्रिद्धी हो जाएगी यह भागफल हो जाएगा और यह बच्चा भाज बन जाएगा बहाज बन जाएगा डिवीडियंड बन जाएगा यह डिवाजर बन जाएगा अब इसमें भाग करेंगी तो एक कम दो गटाने पर किता आएगा भाईये साहब यह काएगा बाबू अब भी यह जीरो नहीं हुआ पूरी तरह भी नहीं कटा तो क्या करोगे अब यह वन यहां पर जीरो आया फाइनल में और इसका जीरो लाना ही टार्गेट जीरो आगया मतलब काम खतम तो समझ रहो ना तो लाइस टाइम किस से डिवाइड हुआ यह बताओ अब को दिखरा लाइस टाइम ओन से डिवाइड हुआ है तो अब वन हो सकता है लेकिन अभी कंफर्म नहीं है कंफर्म तब होगा जब यह वन इस पर भी बिजय हासिल कर ले 15 पर तो वन वन जा वन घटालो जीरो आया उपर से 5 उतारो वन पंज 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 यानि सब को हरा दिया यह वन से सब कट गए तो कितना अगया वन है नीचे आप लिक सकते हो समझ है ना इसका निकालने का एक और भी तरीका था मैं बहुत पहले वाली कलास में बताया हूं कि बच्चा अगर तुम यहां पर देखो इन तीनों नंबर को तो यह अलग-अलग समुदा यह अलग-अलग धरम के लग रहे न अब कहोगे संख्याओं का भी धरम होता है का मैं समझाया था तो बताया था कैसे होता है क्यूं होता है याद करने के लिए आपको न यह संख्याओं भी है इसमें भाजे संख्या भी है अभाजे संख्या भी है देखो 3 और 15 विसम है 8 एक संख्या है पंदरह और आठ भाजय संख्या है तीन एक अबहाजय संख्या तो जब कहीं ऐसी कमबनेशन बनती है और हमें अगर HCF निकालना हो तो ऐसे हिथिती में जो HCF है वो 1 आता है क्या आता है गेता इन आता है बन ही का मतलब वन आएगा इसका भी वन आएगा शाम पर कि देखो अब अब ऐसा कुष्चन ना बताए कंफ्यूज हो यह फिर पढ़ाएं रिंकी जी आप चाहते हैं कि हम पढ़ा है इना फिर कंफ्यूज ना हूं आप समझ भी ए नाकन्फ्यूज नहीं होंगी आढ़िंगे दिमाख का यूज करूए बचाक somaf कें हूं रहीए तरह से और भी कर लो जैसे अगर मानलो मैंने लिखा 11 20 और 33 इनका हचीफ कितना आएगा इनका हचीफ कितना आएगा बताओ बोलो फटाफट कितना आएगा इनका हचीफ मैंने खुद बुलाक कर दिया ठीक है चलो कोई बताएगा इसका हचीफ कितना आएगा रभी संकर माइनस में क्यों लिखा जाता है अरे गदे माइनस में कहीं उत्तर मैंने नहीं लिखा था वो तो घटाया था माइनस में थोड़ी लिखा था माइनस में नहीं लिखा था देखो इधर समझो वान आएगा इनका अच्छी अपना प्रियंका ठीक है दिंकी जही नहीं परेसान नहीं हो जाएंगे देखो समझो इसमें पहले दोनों छोटी संख्याओं को पकड़ो फॉकस कर जकड़ के तो दोनों छोटकी है एक 20 है एक 11 है 11 का इसमें भाग करो तो यह ग्यारा दूना 22 हो ट्रेक करोगे नाइन आएगा कि माइनस मैंने लिखा इसमें से घटा आ रहे है ठीक है नाइन आया इसके बाद क्या करोगे इसके बाद 9 क्या हो जाएगा आपका भाजक और उपर जिससे पहले आपने भाग किया था वह इसके अंदर आ जाएगा यह तरीका होता है तो पीचे जगा नहीं इसलिए मैं यहां करूंगा आप सुद्धो से भाग किसमें होगा नौ में सुद्धो चुका आठ गटाओगे आएगा एक अभी यह जीरो नहीं आ रहा है और इसकी भी जीद है जब तक यह जीरो ना आजा तब तक मानना नहीं है तो वन भाजक हो जाए नहीं आया वन अंसर तब आएगा जब वन से एक तीसरी जो संख्या वो भी पूरी पूरी कट जाए इसको भी भाग करो वन से 33 को तो वन वन जा वन अटा लो कितना आया दो उपर फे ले जाएंगे दिमाग उमाग नहीं काम कर रहे का हा हां हम डारेक्ट तीन बार ना ले जाएं वन थिरी जा थ्री जीरो आया उपर से थ्री उतारा वन थ्री जा थ्री ठीक है यानि 33 भी कंप्लेटली डिवाइड हो गया ओके अब देखो क्या करोगे अब लिखो गे एच्छी अफ बराबर वन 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 यह बताओ क्या किसी गिंती का एच्छी अफ कभी जीरो भी हो सकता है बोलो हाय नहीं अंसर वन आएगा वन क्या किसी गिंती का एच्छी अफ कभी जीरो भी हो सकता है एच्छी अफ हाइएस्ट कामन फेक्टर बोलो यास या नो क्या कभी जीरो भी हो सकता है तुमन कुमारी तोने लाल चलो भाई कोसिस करो यार कोसिस नहीं करते हो न तो मज़ा नहीं आती बिल्कुल और जितने भी साथी हमारे इस सेसन को देख पा रहे हैं वो कलास को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर वो यूटूब पे देख पा रहे हैं अगर फेस्बुक पे अगर आप सभी अभी तक को इंस्टाग्राम पे फालू कर रहे हैं तो उख आउरीओ यह फालू कर लें तो अंट से सीखा भाग विधी से सीख लिया लेकिन कब जब दो ही संख्याएं हो जैसे देखो यहाँ पर मानलो मैंने एक कुष्टन दिया क्या है वो कुष्टन 48 और 15 और यहां पर लिखा 10 अगर इनको गुडनखंड विधी से हमें LCM करें तो कितना आएगा कि बताइए सोच के बताइए कितना आएगा हां गुडनखंड विधी में क्या करेंगे भाई यह सबसे पहले हम क्या करेंगे पहले यां समझो LCM गुडनखंड विधी देखिए हम बहुत ही धीरे धीरे और सिस्टम से पढ़ाएंगे अगर आपको जल्दी पढ़ना है तो सारा कोर्स पीवीर स्टडी अप्लिकेशन में उपलब्द है पीवीर स्टडी एप प्लेइश्टोर से डाउनलोड करो बिल्कुल फ्री एप है उसमें जाके कोर्स को लो और पढ़ो सारा कोर्स इकठ्था दे दिया गया जो तुम्हारा मन करें वह पढ़ो समझ गये चलो तो इनके एक-एक के फैक्टर करेंगे 48 15 10 LCM और HCF हम दोनों एक ही में करेंगे अब अलग-अलग कलाफ नहीं होगी जिससे की मस तरीके से समझ में आ जाए समझो तो इनका कोई फैक्टर बताए जल्दी से 48 का कि बिजय कुमार आपी बता दो बच्चा चलो कितना आएगा रभी संकर इनके कोई फैक्टर बताए मुझे है है यही तो होगा इनका फैक्टर की नहीं क्यों भाई यही होगा ना कमल दीब कमल दीब बच्चा पीबियार स्टडी अप्लिकेशन में जाओ वहां पे सारा है यह फिर प्लेलिष्ट में चले जाओ प्लेलिष्ट में भी यह लेकिन अप्लिकेशन में जो है वह प्लेलिष्ट में नहीं चलो है इनका फैक्टर करोगे 23 पांच आएच इनका करोगे तो दो गूरा पांच चाहेगा तो साथियों जब हम इनका LCM करते हैं चाहे वो तीन गिंती है या पांच है या उससे अधिक है चाहे जितनी भी है कि समझो कि यहां पर समझो तो इसमें क्या करना है यह चीज़ देखो सबसे पहले जो सभी में कॉमन है उनको हम ढूंडते हैं तो आप देखो सभी में कोई कौमन है कि वो़ो यास या नो कोई गिंती सभी में क玩 है या नहीं application का जो बच्चे कॉर्स लेंगे उनको live १ मिलती है मिलेगे जू लाइसए बात नहीं है ठीक है इसमें दो दो है इसमें तो कोई दो है नहीं इसमें है नहीं है सभी में कोई गिंति कामन नहीं वनके सिवा नहीं है न तो अच्छा एक मिनट मोटा मोटा आप यह समझो कि इसका LCM होगा क्या है बिना कुछ किये वैसे समझो क्या होगा LCM LCM का मतलब होता है वह छोटी फे छोटी संख्या जिसे सभी कट जाए completely तो क्या होगा LCM सोचो थोड़ा बढ़ा नहीं सोच पाओगे तो जो दो या दो से अधिक में common है उनको गेरो जैसे दो इसमें भी है दो इसमें भी है मतलब वह जरूरी नहीं कि सब में हो कम से कम दो में हो बस जैसे हिसमें 48 में था 10 में भी था तो मैंने घहर दिया है आब यह पांच भी देखो देखो छूट क्या रहा है अब इसमें तीन छूट रहा था इसमें यह दो छूट रहे थे पांच बार कितनी बार पांच बार दो तीन चार पांच कि इतना सब क्लियर है सब का गुड़ा कर लो एक में देखो यहां पर समझो दो पंचे 10 तियाई 30 दूना 60 दूना 120 दूना 240 दूना बहुत लंबा हो जाया गया मुझे तो लग रहा है बड़ा लंबा हो जा रहा है चलो देखते हैं फिलाल जो भी होगा अगर इस तरीके से आपको समझ में आ जाये तो अच्छी बात है दो पंचे 10 दस त्याई 30 दूना 60 दूना 120 यहां तक देखो 120 हा रहा है और यह दो दूना 4 दूना 8 हा रहा है तो मुल्टिपल कर लो सब का कि 120 गुड़े 8 है तो बाराठे कितना होगा जानते हो कि नहीं वही कुछ लोग तो 240 बता रहे हैं अच्छा जो 240 बता रहे हैं बच्चा यह बताओ क्या 240 जो है सभी गिंती से कट जाएगा गुड़ा करके बताओ कितना आएगा जो 240 बता रहे हैं उन्हें यह समझना कि क्या सभी गिंती से 240 बिभाद यह हैं है कि इसका मतलब ठीक है बाराठे कितना होगा कि भाई फिर LCM गलत है इसका मतलब है कि इसमें कहां गड़ बढ़े यह बताओ इसका मतलब यह गलत है यह कहां से गलत है देखो जब आप लोगों ने फैक्टर किया था वहीं से गड़ बढ़े यह वहां से फैक्टर यह है कि यहां से देखो दूना चार दूना आठ धूना सोला दूना बत्री्ट दूना चावसट बन जावわかंड लाजा यह वर लगताते चले गए father only इसको भी हम गेर दें है तो यह भी क्या है उत्य ही तीन कॉमन है एक तीन कॉमन हो गया एक फांच कन ऊपछ हो तैर्य का मुपत में बचहा है वह तीन ही बचेंगे कि बिसके चलो ठीक है देख लेते हैं उसके बार तो इसիलिए में इसको बता रहा था कि जब 2 या 2 से अधिक गिंती का नीकालना हो तो इसमें लफ्ड़ा पर जाता है अगर 2 ही कि गिंती का होता है तो तोर या 2 से अधिक का ल्सेम करना हो तो यहां पर लिखत होने लगती दो तीन और पांच इतना तो हो गया तीन बार ये दो और भी एक्स्ट्रा है ठीक है दो पंचे दस तियां तीस दूना साथ दूना एक सो बीस दूना दो सो चालीस देखिए इसका लएप क्रीज दूसोंच आएगा ये कंफा में क्यों क्योंकि अगर आप 45 और जानलिस से कटोगे 240 को देखो कट जाएगा कितना आएगा बताव पांच आएगा लगभर सब्सक्राइब आफ सुनागे अगर दस से काटेंगे तब भी कट जाएगा पंद्रह से काटेंगे तब दरगो एप इसलीटेरा जोने कर लेगे देखो कमेंट मिलिंक आ रही है या करके चाहे तो फटा फट अभी th logos का जाएं और टेलीघराम चैनल पे लिंक पहले दिगए ऐक लास की ऐसी बात नहीं को हानी चले जायो गाऊचे जैसे टेलीघराम चैनल में जायोगे वहाँ से लिंक भेजी गई है यही कलास की फिर से आजाव गया पर चलो तो यह हो गया आप सीख गए अब इसी में लगे हाथ हम लोग क्यों नाजमाल है एक कितना होगा है एक सीएफ कितना होगा दिख तो रहा है ना क्लियर चलो इन सब का एक सीएफ बताओ देखो बच्चा जो जो सभी में कामन है पहली बात हो एक सीएफ का मतलब ऐसे नहीं चलेगा हम ऐसे नहीं चलेगा एक सीएफ के लिए सभी में कामन होना जरूरी है रेनु भरतवाज कुछ समझ में आ रहा है HCF के लिए सभी में common होना जरूरी है ललीत कुमार बच्चा तुम्हारा internet नहीं चल रहा बाबू ठीक है अपना internet सही कर लो सब कुछ अच्छा चल रहा है हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है देखो समझो इसमें सब में कोई गिंती common है ही नहीं कि जो टीनों में हो हाँ एक इंती common है सब में जो मैंने नहीं लिखा था one क्या है one-one सब में रहता हमेसा लेकिन इसका कोई यूज नहीं इसवजा से मैंने नहीं लिखा तो इसका HCF क्या होगा one होगा क्या होगा one होगा HCF का मतलब होता highest common factor जो सभी में आये अगर कुछ लोग सोच रहे होंगे दो तो दो का मतलब जान देओ दो से 10 कट जाएगा दो से 48 कट जाएगा लेकिन दो से 15 नहीं कटेगा अगर यह 15 नहीं होता कोई सम संख्या होती तब इसका HCF 2 हो सकता था समझ गए ना सोनम रहा है तुम्हें कभी नहीं समझ में आता ना और हमें लग रहा है तुम्हें कभी आये कभी नहीं क्योंकि तुम्हारे खोपड़ी में हमें लगता है यह गोबर भरा है कि मुझे नहीं आ रहा है मुझे नहीं आ रहा है मैं देखा हूं कच्छा 9 में भी study application में जीरो लेबल वाला जवाइन करो आएगा हां वहां से जाके बढ़ो फिर चलो अच्छा एक बात बताओ अगर आप इनकाच सीएफ करना हो तो क्या होगा हां जोती सिंग बहुत अच्छी बात है मैं देर करती नहीं देर हो जाती है हां अच्छी बात है देर हो जाती है देर कोई करता है जाने के थोड़ी चलो बताओ अब इनकाच सीएफ कोई बताए निवन सीतल चौधरी कोई अनिवन कि अब इनका है कितना आएगा देखो जो सब में कॉमन हो वही एचसी एफ होगा अन्य था कोई भी एचसी एफ नहीं होगा चलो है एक सीए में हाइस्ट कामन फेक्टर है बहुत अच्छे बेरी गुड बर्सा अभी तुम को पताएंगे कौन किस के लास में है किसके साधी हुई किसके नहीं हुई किसके तैयारी हो रही है अच्छारी डीटीयल अभी दोंको देंगे हम लिख के रूखो एक मिनट चलो थो स सब में हैं बाकी वन भी सब में हैं लेकिन वन का कोई मतलब नहीं क्योंकि इससे उत्तर पर कोई फरक नहीं बढ़ता है तो इसका स्काइब क्या होगा दो होगा समझ गए ना क्या होगा दो होगा इस तरह से आप लोगों को बिल्कुल सिस्टम से समझना है कि समझ गए ना तो मुझे लग रहा है कि आप कर लोगे तीन या तीन से अधीक या चाहिए इतनी किंती दे दी जाए कर लोगे ना कर लोगे तो चलो फिर लगे हाथ कुछ और कर लेते हैं देखो यहां पर समझो भाई भीड़ रही है इसलिए थोड़ा सा यह मैनेज करना बैठें जन संक्या बढ़ा रहे ना इन लोगों के लिए कि उन्हें सरकारी सुविदा नहीं मिलेगी देखो समझो आगे अगर हम ज्यादा कुष्चन देदें 24 टैन है 28 और यह सभी सम ले लो कि इनका LCM बताओ कितना आएगा हूं हूं है इनका LCM कितना आएगा कि अच्छी बात है बर्मा जी बदाई हो चलो कि देखिए सभी के आप अलग-अलग फैक्टर करोगे कि सभी के फैक्टर करोगे अलग-अलग और फैक्टर करके जो सब में कामन होगा उनका हिसाब करोगे हाँ है चलो सब के फैक्टर कर लो दो दूना चार दूना आठ दूना सोला क्यों भाई सोला अगर गड़बडान जाएगा अब देखो इधर साइड में समझो यहां पर समझो दो पंचे दस दो दूना चार और यह चार सते 28 इसका भी फैक्टर कर लो तीस का तो दूना चार नहीं होगा.. नहीं होगा इनका लस्टियेम कोई बताएगा इनीमन इस देखो जो दो या दो से अधिक में कॉमन है उनको पहले लिखोगे ठीक है समझ रहे हो ना तो दो या दो से अधिक में कौन-कौन कामन है दो देखो इसमें कामन है इसमें भी है बचवा दो इसमें भी है यानि इसमें सम्में दो है उसके बाद ये दो देखो इसमें भी है इसमें भी है जरूरी नहीं कि सम्में हो पांच देखो इसमें भी है इसमें भी है मतलब एक से अधिक संख्या का गुडांक होना चाह IT Noors A Even 2-2 की कितना जोड़ी बनी है एक कि बाइट सबमें नहीं यह जोड़ा पाँच को मत छोड़ो यह तकलीफ होगी ने तो यह बचे हैं और यह भी एक बचे हैं हां बस कि हो गया ना सभी चलो सबका गुड़ा कर लो कि चलो समझो कि सही है कि अभी भी कुछ गड़ बढ़ा रहा है जो तीनों में कौमन था यहाँ पे तो दिमाख लगाना है वह भी लिखा 5 भी दो में कामन था उसको भी लिखा तीं में था दो में उसको भी लिखा साथ और तो चूट रहा था उसको भी लिखा अब समझो, दो दूना चार तियां, बारा पंचे साथ दूना एक सो बीस एक सो बीस का गुड़ा कर लो बच्चा, किस में? साथ में, क्यूं सही है न? तो बारा सते चौरासी, आठ सो चालिस आएगा ये बताओ, आठ सो चालिस क्यूं आया? क्या इससे छोटा में नहीं काम चल रहा था का? इससे छोटी गिंती भी आती लेकिन इसमें क्या था? इतो कोनो 283 भी बता रहा रहा हुई 283 से कटेगा का? फिर गडबड है का कहीं? 283 से कटेगा, बताओ पहले बहुत पागल पागल हो यार, तुम लोग सही में 283 होगा ही नहीं, क्योंकि 283 से नहीं कटेगा और LCM का मतलब होता कि सबसे कट जाए 280 गलत है, 1KG गलत है चलो उमेशुकला, ठीक है देखे इसमें मामला का जोला इसलिए फस गया यहां पर 28 और 24 हो गया, क्योंकि अगर 10-30 और इसके करम में होता तो बहुत चोटा सा LCM हो जाता, बहुत बढ़ा नहीं होता अच्छा अगर इसका HCF बोलें तो क्या आएगा HCF कितना आएगा इसका देखो बहुत ही अराम अराम से समझना है जिनको नहीं आता है जिनको आता है उनकी तो बात ही अलग है फिर वो तो आस्मान से आगे क्या कहें नहीं बोलेंगे आगे जाने दो चलो बताओ मतलब आस्मान में बैठके पढ़ेंगे और क्या बोलेंगे देखो समझो यहां पर दो आएगा न कितना आएगा दो आएगा ठीक है दियान से पड़ो बच्चों अच्छा तो बच्चों इसमें जो सब में कॉमन है वो होता है वो दो है दो किसी वार कोई गिंती नहीं जो सब में कॉमन हो तो HCF क्या है दो है तीन या तीन से अधिक गिंती का HCM HCF आप लोग कर लोगे न कर लोगे न भाईया लोग अंकल अंटी भाईया भावी सभी कर लोगे न कर लोगे सभी न चलो देखो इधर साइड में सभी जितने भी नए चात्र जुड़े हैं जल्दी से सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तुरन देर न करें चलो जल्दी करो फटा फट देर नहीं अब अब बहुत होगे आती कर दियो एक दम तुम लोग करते नहीं हो चलो इसका अंसर दो कोईशन नंबर यह तीन लिखने पर वेज्जती महसूस हो रही पांच लिख लो चलो कि इसका उत्तर बताओ जल्दी से सभी कितना आएगा जल्दी बताओ वही देखो यार इस्क्रीन और लाइट देखते देखते ना मेरी आख जो है वह साम तक फुर्सप मांगने लगती है खैती है नहीं इससे ज्यादा आप नहीं अब बहुत हो गया कोई बताया इतना देर में नहीं हम कहां गया तुम लोग छुप गए मैं थोड़ा ओल्डी स्टूडेंट हूं अच्छा ठीक है बुड़ा गया हो तुम चलो अच्छी बात अरे मैं जान रहा हो कि तुम पुराने हो पुराने का मतलब उड़्डे भी बोल सकते हो तो ठीक है सब कुछ ना क्लास के बाद में आप लोग पीवियर स्टडी अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना उसमें आपको सीरियल से सिस्टम से सारा कोर्स मिल जाएगा ठीक है जब यह कलास खतम हो जाएगी वीडियो देख लोगे उसके बाद आप गूगल प्ले इस्टोर में जाना या डिस्क्रे में तुम लोग बड़े खराब इंसान हो कि नितेश कुमार बता रहे हैं उल्टा सीधा पता नहीं क्या कि और कोई कि उमेश मुर्या भी जागे हैं सो के कि चलो ठीक है मैंने एक सवाल पूछा तो इनकी सबकी ना नहीं मरने लगी नहीं बता रहे हैं पता नहीं नहीं क्या चाहिए अब मैं इसके आगे बताऊंगा भी नहीं हो गया खतम कहानी चलो एक और भी लिख लो कुछ और भी चीज़ें बता देता हूं उसके बाद बंद जैसे 31 हो गया और 11 हो गया इसका LCM कितना आएगा जानते हो इसके पीछे एक फंड़ा है एक फंड़ा हो मैं बताऊंगा भी HCF and LCM इसका बताना है देखो यह गिंती तो बड़ी है क्या होगा जरह सोच के बताऊ कि एक कुईस्टन और भी ले लो जैसे मान लो 151 और यहां पर तीन इनका बताऊ कितना आएगा सोच के बताऊ सभी बताऊ सभी बताऊ वह देखो कोसिस करो यार तुम लोग मजा नहीं आ रहा है से इतना देर देर में करोगे ना तुम्हारी साधी अगर तैर रहेगी ना भी कैंसिल हो जाएगी जिसके पीछे पड़े रहे तो 24 गंटे कुछ बच्चे क्या करते हैं ना पता है जो रात में कलास सेडूल रहती है कि अगले दिन चलेगी ना रात में 12 एक दूई तीन बच जाता है ना उसमें जाके आराम से गपसप करते हैं और तुम कैसी हो निन नहीं आ रही है और बताओ क्या प्राब्लम चल रही है सारा दर् कहीं कोई ठीकाना नहीं कम से कम एक अस्थान तो मिलता है गुप्त बात्चीत का ठीक है करने दो समझ रहे हो ना तो कर लिया करो ऐसी कोई बात नहीं मना नहीं कर रहे हैं लेकिन यह जान लो कोई कभी-कभी देख भी लेता है कोई कभी-कभी देख भी लेता है लली जोसी बच्चा तुम बहुत पढ़ने वाले हो ना तो कहीं अच्छा जगा देखो यहां पर पढ़ाई तो होती ही नहीं है यहां पर तो हम लोग बखवास करते हैं ऐसे खड़े हो के चलो बताओ देखो इसमें मैं क्या फंडा बताने वाला था वो यह था कि यह सभी जो संख्याएं हैं आपस में किसी तरह से भाज्य नहीं है है ना तो इनका जो LCM होगा वो इनका गुड़नफल होगा समझ गए ना इनका गुड़नफल ही इनका क्या होगा गुडन फल ही इनका क्या होगा L.C.M होगा और अगर इनका हC.F. की बात करें तो इनका जो H.C.F. है वो H.C.F. कितना होगा वन होगा समझ गए न वैसे इनका भी देखो यह आपस में किसी भी तरह से भाज नहीं है तो इनका जो LCM होगा वो इनका गुड़न फल होगा गुड़न फल यह क्या होगा LCM होगा HCF कितना होगा बच्चा HCF1 होगा सभी समझ गए ना किसी को कोई परसानी बैसिक क्लास में यह सब मत बोलो अच्छा भाया ठीक है नहीं बोलेंगे यह सबी से लिए बोलते हैं ना कि यसे तुम लोग जागते रहा इस लोग सोने लगता है इसे इसे तो मेरा मतलब ये रहता है कि ओगरी तवस्ता में आ जाएं क्योंकि ए। कि दिल में डारेक्ट टक्कर मारती हैं कि वो जाग जाते हैं अरे ये कौन सी मज़दार बात होने लगी बाकी पढ़ाई में तोड़ी मज़ा थी उतनी चलो तो मुझे लगता है कटम हो गयाrust है कि को में चाहिए भी नहीं ही जा अब इसमें कुछ नहीं बचाए हूंD है कौन मुसीबत आगाई यह है तो आप इधर साइड में समझो आप हम लोग क्या करने वाले अब हम लोग कुछ नया करने वाले हैं जो कि अगली कलास में बहुत अच्छे से करेंगे इस कलास में बस थोड़ा हलका-फुलका यह बता आप लोग अलजेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़े हो बीजगणिती यह बंजक बोलो हाँ या नहीं पढ़े हो कि नहीं हाँ जैसे अगर यक्स का भाग करा जाए वाई में तो कितना आएगा यह सब पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो इसका का मतलब हुआ भाई लिख रहे हैं आई हेट लब सर अब अगर आई हेट सर लिखो तब इसका मतलब निकले आई लब सर लिखो तब भी निकले मुझे पता तुम क्या कहना चाहते हो लेकिन वह वर्ड बनता ही नहीं है ऐसा तो कोई करेगा कहा से है ना देखो यहां पर समझो मैं जैसे कुष्चन देता हूं वह बहुत ही सिंपल सा है चोटा सा है नंधा सा प्यारा सा है अगर इसे हमें यक्स से भाग करना हो तो इसका उत्तर कितना आएगा बताएगा कोई बहुत आसान है यह बहुत आसान है लेकिन यह सब के लिए नह सब्सक्तान है और जो आर्ट साइड किया बायलोजी वाले हैं बड़ा एक्सपेरिमेंट करें अभी तक ना उनके लिए नकुनंचना चबाने हाला है कि चलो बताओ कोई भी कितना आएगा अरे तुम्हीं बताओ मिस्टर राज बर्मा एके कमलेस रवी संकर कुलबिंदर कौर उसा देवी और उसा अंसुल भाई मुझे लग रहा दो लोग है इसमें दो लोग मिलके नहीं बता पा रहे उतना देर तक रवी संकर और कोने भाई एक इनका नाम है पता नहीं क्या नाम है तक नारायन महतो ठीक है बच्चा इनको करने का कईयों तरीका है इसका अंसर दो यक्स आएगा एक तरीका आसान वाला बता दूं कि दो यक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं पहले समझो इसको पू ही रहेगा एक्स से एक्स कट जाएगा फाइनल में दो एक्स बचेगा और यहीं क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा समझ रहे हो ना तो बच्चों अगली कलास में हम यही सब पढ़ने वाले हैं LCM HCF आपका लगबग सब कुछ हो गया खतम जो तीन अंग पांच अंग जो भी था सब कुछ लगबग खतम हो गया है तो अगली कलास में हम लोग यही सब सीखने वाले हैं जैसे अगर एक मैदू यहां पर यह बत 3 x plus 1 कहां तक जाए गई बस बस नॉनिश्टाप इसके आगे नहीं अगर यह 12 x का स्कॉर प्लस 15 x और प्लस वन हो तो क्या इसको भाग कर लोगे आप लोग जितने लोग कर लेंगे बोलो यास जो नहीं कर पाएंगे बोलो नो कर लोगे बच्वा की नहीं हां इसको कर लोग से बताना कमेंट करके ठीक है एल सीम निकालोगे 125 और 35 का मतलब होता है वह चोटी से चोटी गिंती जिससे यह दोनों कट जाए तो वह होगा पांच कितना आएगा पांच यह होगा क्या होगा है पहले तो एल सीम निकालो अब पांच से काटो वाच दूना दस पचम पचीस पांच सते पैंटीस पचम पचीस तो पचम 25 25 सब्सक्राइब कितना होगा 125 सब्सक्राइब कितना होगा 875 होगा उमेज सुकला थिक है देखो तो एक सो पचीस का साथ में गुड़ा करो कि एक सो पचीस का साथ में कर लो चाहे तुम्हें काम करो पचीस का 35 में कर लो तो वही बात हुई कि आप से करो साथ पचे पैंटीस रुख जाए एक मिनट बिल्कुल मुझे भी लग रहा है यही होगा ठीक है आट सो पचब्सक्र ही होगा इसा मुझे भी लग रहा है आप लोगों को देखो यार गुड़ा भाग तो आना ही चाहिए साथ से गुड़ा करेंगे साथ पचे पैंटीस साथ दूना चाउदा तीन सतरा आसी लाया है एक साथ एकम साथ एक आठ तो इन दोनों का जो एलसीम होगा 875 आएगा कितना आएगा 875 आएगा और हंड्रेड और पचास 050 इसका दोनों का जो पचास आएगा पचास पचास से बड़ी कोई ऐसी संख्या नहीं है जिससे यह दोनों कट जाएं तो यह आएगा पचास इस तरह से आपका आणसर इतना आएगा लेकिन यह फाइनल नहीं एक परकार से इसे आप उत्तर लिखने के पहले सिंप्लिफाई भी कर सकते हो या फिर ऐसे भी छोड़ सकते हो जैसे भी कंडिशन रहे लेकिन एक की जवर समझो अगर ऐसे कोजिशन दिया है जो भी तो ऐसे लिख दो ठीक है इसको कुछ नख़ो कोई सिंप्लिफाई करने की जरूरत नह नहीं है आप चाहते तो यहां से भी कर सकते थे उपर से नमज रहे हो ना इस्टर आई लब यू नाम थोड़ा अच्छा सा रगलो ढंग से तुम्हारा नाम बोलेंगे तो कोई दूसरा चिड़ जाएगा इनका नाम ही है क्या नाम है मलूम है आई लब यू इनका नाम है वाकि इनका और कोई नाम नहीं है चलो इनका इनका कमेंट बोलो आगे देखो यह हो गया कोई दिक्कत नहीं है इनका मतलब है कि कोई अच्छाए एक बात अब बताओ यह थोड़ा सा अलग है ना कुश्चन आप लोग अब कर लोगे ना इस टाइप में किनी कर पाओगे देखो यार अगर गडित सीखना है तो हर चीज स्टेप बाई स्टेप लेके चलना जरूरी है और समझ सोच के भी चलना है यह नहीं कि बस तुबा उठे गडित में लग ग चलो अगला है साथ जीरो बहत्तर यानि और एक्ठी हमा है पंदरह अरे हमा है पचासी और यह कितना बारह लो बताओ कि इनका लसी एंब बताओ कितना यह जल्दी करो सभी अधेश जी बताओ इनका लसी मताओ सभी बच्चे जल्दी करो उसके बाद फिर हम आगे बताते हैं बहुत सारा टॉपिक है बहुत कुछ पढ़ना है गडित में बहुत कुछ पढ़ना है बेटा अधेश अगर पढ़ाई कर लोगे ना जी अब भी अब सब मिलेगा तुमें साधी भी हो जाएगी एक अच्छी सी परीसे नही काई कुछ बस बन जाओ बन जाओ तुम बोलते रहोगे बने नहीं कोई आगने लेकिन एक तुम कुछ कर जाओगे न तुमको ौद पकड़ लोग बनेंगे नहीं बन जा यार है कि लो इसका मैंने आप से सब्सक्रों पूछा है कोई बताया हरें द्वें ठीक है आयूस तो 72 & 85 का निकाल लो उसके बाद क्या करोगे 15 और 12 का कि इसमें स्याही पड़ीती कुछ मालूम नहीं है दोनों चल रहा वैसे आप देखो समझो यहां पर कि देखो आप वह कमेंट का रिपलाई कर लीजीए यहां पर बार बारर वह टेली गराम का लिंक को गरना दीजी इस टर एडिटर के उपर पिन कर दिया हूं मेसेज में छल आप कमेंट कर रिपलाई कर लीजी पुराना वाला इसको मत करें ठीक है कि इतना आएगा कि अल्सीम करना है इन दोनों का भाया देखो यह समसंख्या इनका लियर केस में निकलेगा बहुत लंबा चौड़ा निकलेगा यहां पर समझो इनका अगर हम निकाले यहां पर देखो आपके सामने ही आ सपेशाएगा जब तक काटलो 36 आएगा टी फाइब जो से काटलो इटारह आएगा ऐटी फाइब फिर दोसे काटलो नो आएगा वैसे सालब चाओं इसको साल्ब कर सकते हो लेकिन यह होने व इनका जो LCM होगा इनका गुड़नफल ही होगा ठीक है इनका दोनों का गुड़ा कर लो तब हो जाएगा बात समझ में आ रही ना तो बच्चा गुड़ा कर लो किसका 72 का 85 में मल्टिपल कर लो एक सट बीस आएगा ठीक है गुड़ा करना तो सबको मालूम है आविलकुल बच्चा वाला कोईश्चन है यह तो यह बच्चा वाला ही लेकिन जिनको नहीं आता ना उनके क्या क्या होता है तुम्हें नहीं मालूम हो कितना आएगा 61 and 20 हो गया और नीचे जो HCF है वो भी आप लोग कर लोगे मैक्सिमन नंबर क्या हो जाएगा भाई यह सी अब तीन हो जाएगा तो बटा क्या आएगा तीन क्या आएगा तीन तो यह एक सट बीस नीचे तीन यह उत्तर होगा भी बीगा है तो एक बात मुझे यह बताओ आप लोग यह सीख गए कि नहीं सब ही बताओ आप कर लोगे ना इसी तरह से आप लोग लेकिन अब इसमें ऐसे नहीं करने वाले हैं चलो थोड़ा सा एक अलग टॉपिक आप से डिस्क्रस कर लेते हैं क्योंकि आप गड़ित पढ़ने आये हो भीया गड़ित में सब कुछ पढ़ना होता है जो लोग काफी हाइफ हाई वाले हैं उनसे भी थोड़ा सा बात कर ले तो यह बताओ बच्छा लोग आप आप इसके अलामा भिन्नों का जो HCF है वो तो आज नहीं करवाएंगे आप कल करवाएंगे आप मुझे सभी लोग यह बताओ कि साइन 45 डिगरी कमान क्या होता है तिरपोर्ड मीती में चलो थोड़ा सा उपर बढ़ते हैं साइन 45 अंस कमान क्या आएगा जल्दी करिए बताइए अब यह टॉपिक आगे कल इसके पढ़ेंगे आज इसमें कुछ और पढ़वा रहे हैं इसको पढ़ो ध्यान से पहले साइन 45 अंस कमान क्या होगा अब यह इस पार्ड से संबंदित नहीं है यह मैं वैसे इक्स्ट्रा करवा दे रहा हूं बीच में इससे कोई मतलब नहीं उस पार्ड से चलो यह मत सोचना कि यह तो डारेक्ट इसमें कहां से आ गया है महिनाक्षी जी कमेंट आ रहे हैं अमित तुमको पता है तो तुम्हें पता ही रहेगा वह तुम अंदर यह अंदर जानो किसी से मत बताना कि यह को मैंने सिंपल सा कुछा इसका अंसर कोई नहीं बताया टेक्निकल लाउंडा एक है वह बता रहा है वह भी गलत है यह मैं जो वर्ट मुह से बोलता हूं न यह इनका नाम है आप देखो कमेंट में आ रहा है मतलब जो बोले वह बेकार है इसा इसा नाम रखके कि एप कृएंच है परतिभा गलत है कि आ ठीए जैसे मैंने आपसे मान पूछा कि है वैसे आपसे अगर मैं साइन पैसं पर च्प div का पोद्दि आप लोगों आप्लों कर लोगे लोगे श्राय कि इसका एक तरीका होता है वह मैं आप लोगों को कहो तो बता दूँ अब यह चीजें आपको क्या करना होता है याद कर के चलना होता है समझ करके कैसे समझना है मैं चलो एक साट कट में सब बता देता हूं कि इसका जो मान आयेगा बाबू एनbright कि इतना आएगा और अपान रूट 2 आएगा इस इनको नहीं पता वह नो लिख करें या ओनो हम जान जाएंगे कि आपको नहीं पता है कि वेगम जी आ गई आप अच्छी बात है कि आप आई तो कम से कम देर लगी आने में तुमको लेकिन सुकर है कि तुम आए तो कि चलो आपी का तो इंतजात है कि पीछे हो गया काई कि यि र crunch को नहीं आता मैं बता रहा हूं इसका मान एक बट़ते होगा किस क्मान अंडरूर 3 होगा इसका बान 0 होगा इसका मान 1 होगा लेकिन यह होता कैसे आप काई कि सारी लंका जल गई घर कि नहीं पता कि लड़ाई का है हुई थी तिनको यह नहीं पता की काहे लडाई हुई थे मगें लिस से पड़ दिये किद्ड रहा हुए कुटने पास किसादी ह biology हुः कितने अपना काम में लग गए हैं इनको नहीं पता की कर पड़ क्या रहे हैं कि लूट पर हम आपको बताएंगे की कैसे आप इन्हें निकालोगे मतलब समझोगे कैसे याद निकरना है आपको समझना है कब से पहले आप अपना आथ जो है पैन ले लिजिए कापी ले लिजिए नाक आप पोच लिजिए अगर निकल रही तो फिर तयार हो जाएए इधर इधर साइड में क्या लिखोगे बच्चा इधर लिखोगे साइन यहां पर तुम क्या लिखोगे जीरो डिगरी यहां पर लिख तीस डिगरीई क्योंकि यह थोक रेट में निकलेगा 45, 60 और यह 90 थिक है है फोक रेटा में निकलेगा मतलब इकत्था निकलेगा सारा मान gyda समोसा निकलताक पकड़ा कराहई से तेल गरम हो जाता इककठे डाल देते हैं छान- छान- निकालतेँ उसमें एक एक नहीं निकालते हैं कि एक eक समोसा क्वान निकालना है क्या करेंग बच्चा इनके नीचे नंबरिंग करेंगे नंबरिंग मतलब इनके नीचे जीरो से लिक चार तक गिंती लिख दो कि अवक्त आए गाइगा तुछ रामन एक साथ हाएगा देखो नहीं रखाए बच्चा इनके नीचे नंबरिंग करें नंबरिंग मतलग करने के बाद सब को चार से बाग करोगे यह स्टेफ है देखो दवड के आजाएगा आप चाहो ना परिक्षा में चुटकियों में कर सकते हो समझाने में थोड़ा टाइम लगता है उसके बाद इनको सिंप्लिफाई करोगे बगवा यह जीरो आएगा यह वन अपान फोर ही रहेगा यह लूंडा कट्पिटके वन अपान टू आजाएगा यह थिरी यह पान फोर आएगा यह वन आएगा लाइफ टाइम में क्या करोगे सबके वर्गमूल कर लोगे बस हो गया तेल गरम फॉर्गमूल जीरो कजीरो वन का वर्गमूल वन टू पोर कर टू अपान टू तो टू कि वकशИू का वर्गमूल निकले गाने बैकरहं सभें थेयंको और कद्धों हो जाएगा इसका वन देखो आ गया थो ग्रेट में न है आ गया कि नहीं बच्चा अमित कुमार आया राज पटेल जी बहुत-बहुत बधाई हो बर्थडे की आपको पुप कुषरो तरक्की करो साधी हो जाए तुम्हारी सबसे पहले चलो देखो साइन 0-0 साइन 13 कमान एक बटा दो सांइन 45 कमान एक बटा रूट दो साइन साथ कमान ओखण जैंके कुछ दर संबस्साइं मिला ओ जिन्के पास तिरकोड मिति की किताब है इनके पास तिरकोड मिती की किताब है मिला लो कहीं सर्च कर ले ना गूगल पर वाटिक दा बैलू आप साइन सिफ्टी तब आ गया इस तरह से आप क्या करोगे कास वाला भी निकाल लोगे बताएं की ना बताएं बताओ यह बच्चा मुझे पताई इसका बर्थडे बर्थडे कुछ नहीं बहुत गधा है यह रोज कुछ नया नया मैटर लेके आता जिससे लोग पढ़ाई छोड़ करके इसके कमेंट पर आ जाएं कुछ नहीं है मुझे मालूम है अब मैं पूछूंगा और तुम बताओगे ना बताओगे ना तो भी लात खाओगे अब मतलब समझ गया कि नहीं आपको क्लास में बोलना नहीं चाहिए लेकिन जो यहां हमारे यहां पढ़ने आते थे उनको मालूम है इसका मतलब कुछ और होता है तुम समझो के कुछ और आप चलो बताओ साइन पैतालिस कामान किegerते ना आयेगा जल्दी बताओ चलो साइन पैतालिस कमान किune अब खेंच जाँ मनवा यहां टिस्टेक ना करो निकल लो कि मैंने क्या पूछा साइन साट का मन क्या होगा नहीं पता है मत बताओ अब यह क्या करेंगे सब लोग इनको बर्थटे 20 करेंगे यह सब को थाइंग से बोलेंगे मतलब हम बैट के अलू चीले अब पढ़ाए ना इनका यह मतलब है क्या बताओं मैं कि रुक जाए इसको मैं पकड़ के बला कर रहा हूं एक दम पर्मानेंट चलो देखो यहां पर समझो मैंने क्या पूछा आप से जो पूछा वह तो तुम बताए नहीं अब साइन कमान निकालेंगे जीरो तीस पैटालिस ताट अपर ठीक है समझो अब बर्थटे वाला गया आप विस ना करो नहीं बलाक कर देंगे तुरंद अब क्या करोगे वन से लेकर के फॉर तक उसमें गिंती लिखे थे ना वन से लेकर फॉर तक की गिंती लिखे थे ना अब क्या करोगे बच्चा अब तुम इसमें फॉर फे लेकर के जीरो तक गिंती लिखोगे मतलब उल्टा करोगे उल्टा जैसे इसमें वन से सुरू करक जीरो से सुरू करके फॉर तक गय थे वैसे इसमें तुम इधर से जीरो से सुरू करोगे जीरो वान-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू-टू- कबके वर्गमूल कर लो एक कवर्गमूल एक अंडरूट तीन चार कवर्गमूल दो एक बटा दो एक कवर्गमूल एक हो जाएगा दो कवर्गमूल अंडरूट दो होगा एक कवर्गमूल एक चार कवर्गमूल दो जीरो का जीरो कोई पूछेगा बता देना सा कॉस जीरो अंसकामान वन वास तीस अंसकामान रूट तीन बटा दो याद कर लो कंपेर करके जो कास तीस का होता है वो साइनस आठ का होता है ठीक है बच्चा हो पाबू हो तेरे लगे कि आने में तुम को शुक्र है कि तुम आए तो इसको लाइट को लाइट चली गई और किसी को नहीं बुला रहे